मेरे प्यारे साथियों को यहाँ पर हाथ जोड़कर नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सभी फ्रेंड्स? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आपकी फ्रेंड्स Gk की क्लास लेकर तैयार हैं हम, जिसमें हम बात करेंगे Gk के उन क्वेश्चनों की जो आपके बेटा एग्जाम के नए पैटर्न पर आधारित हैं। और साथ ही फ्रेंड्स वो कहते हैं ना, पढ़ना वही जो आपके एग्जाम के लिए सही। आप लोगों के लिए बेटा जितनी भी क्लासेस यहाँ पर दी जाती है वो आपके हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए जरूरी है, चाहे फ्रेंड्स आप किसी भी सेंटर या स्टेट के एग्जाम की तैयारी क्यों ना करते हो। प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे, दोपहर में दो बजे और सुबह आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर कितने बजे, साढ़े छह बजे रहेगी Gk की क्लास। तीनों क्लासेस आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी बच्चे याद रखिएगा। तीन Gk की क्लास डेली रहेंगी, एक आपकी साढ़े सात बजे, दूसरी क्लास दो बजे और तीसरी क्लास रहेगी सुबह आपकी साढ़े छह बजे। इसके साथ ही आपको फ्रेंड्स मैं बता दूं कि यहाँ पर आप लोगों की रीजनिंग की डेली दो क्लासेस रहेंगी, जिसमें एक क्लास रहेगी रीजनिंग की आपके बेटा साढ़े नौ बजे शाम को, ठीक है ना। एक रीजनिंग की क्लास रहेगी साढ़े नौ बजे, एक क्लास रहेगी आपके बेटा सुबह ग्यारह बजे रीजनिंग की, सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके साथ ही आपकी फ्रेंड्स मैथ की क्लास रहेगी प्रतिदिन नौ बजे, ठीक है ना। सुबह नौ बजे डेली आपकी रहेगी मैथ की क्लास, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। मैथ की क्लास आपकी यदुवंशी सक्सेस पॉइंट प्लेटफॉर्म पे स्टार्ट हो चुकी है। हिंदी की क्लास रहेगी प्रतिदिन शाम को पांच बजे, सभी बच्चे पांच बजे शाम को हिंदी की क्लास के लिए तैयार रहेंगे, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। आपका बेटा व्हाट्सएप नंबर रहेगा nine five one eight one five one four one four, मेरा व्हाट्सएप नंबर है जिस पर आप अपना नंबर लिखकर भेज देंगे। YSP live class search करके आप बेटा क्लास में आ जाया करें। YSP live class search करके क्लास में आ जाया करें और YSP live class ही आपके एप्लीकेशन का नाम है, सभी बच्चे याद रखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं आज की क्लास का आगाज। और ये रहा आपका पहला क्वेश्चन कि निम्न में से किस मुगल शासक को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक को निर्माता यानी कि भवनों का राजकुमार कहा जाता है? तो आप सभी बच्चे जानते हैं कि भवनों का राजकुमार किसे कहा जाता है? शाहजहां को। किसको कहते हैं बेटा? वास्तुकला का स्वर्णकाल किसके शासनकाल में था? यहाँ पर शाहजहां, यहाँ पर किसके का शासनकाल में था? शाहजहां के शासनकाल में। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चित्रकला का स्वर्णकाल किसके शासनकाल में था? चित्रकला का जो स्वर्णकाल है वो जहांगीर के शासनकाल में था। और यहाँ पर सबसे ज्यादा स्वर्णिम युग, क्या मुगलों का सबसे ज्यादा मुगल शासनकाल का स्वर्णिम युग जो युग है, सोने का युग किसको माना जाता है? तो वो माना जाता है अकबर के शासनकाल को। इस बात को भी याद रखना है, ठीक है ना। अकबर के शासनकाल को क्या माना जाता है? स्वर्णिम युग माना जाता है। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, very very most important question है और ये क्वेश्चन आपका हर बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है।
आपसे बेटा क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव को सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी माना जाता है? इनमें से कौन सा ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो आपका बेटा सजीव और निर्जीव दोनों के बीच में आता है? तो आप लोगों को ये बात मैंने पढ़ाई हुई है कि यहाँ पर विषाणु है, जब तक किसी भी वजह से हमारे शरीर के अंदर इंसर्ट नहीं होगा या किसी भी जीव जंतु के अंदर इंसर्ट नहीं होगा तब तक वो क्या है? निर्जीव। तब तक वो क्या है? निर्जीव। और जब वो किसी बॉडी में इंसर्ट हो जाता है तो बन जाता है सजीव। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विषाणु, ठीक है ना। विषाणु आपका राइट आंसर हो जाएगा। सूक्ष्म यहाँ पर वायरस है, सूक्ष्म जीवों को सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी माना जाता है। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अंतरिक्ष में सबसे पहले कृत्रिम उपग्रह छोड़ने वाला देश कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अंतरिक्ष में सबसे पहले किसके द्वारा कृत्रिम उपग्रह को छोड़ा गया था? तो सभी बच्चे जानते हैं कि सबसे पहले कृत्रिम उपग्रह छोड़ा था किसने? रूस ने, है ना। सोवियत संघ मिल जाए तो सोवियत संघ कर देना, घबराने की जरूरत नहीं है कि मैडम हमने तो रूस पढ़ा था, रूस तो ऑप्शन में ही नहीं था। यहाँ पर पहले रूस को ही सोवियत संघ के नाम से जाना जाता था, ठीक है ना। हमारा देश पहले दो भागों में बटा हुआ था, एक था आपका पूंजीवादी और दूसरा था आपका सोवियत, यहाँ पर सौम्यवादी, ठीक है ना, जिसको सोवियत संघ भी कहते हैं। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोवियत संघ ने। और कौन सा छोड़ा था यहाँ पर? स्पुतनिक वन, ठीक है ना। सबसे पहले जो आपका बेटा कृत्रिम उपग्रह छोड़ा गया था जिसका नाम क्या था? स्पुतनिक वन। और कोविड नाइनटीन के अंदर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर रूस ने जो वैक्सीन तैयार की थी उस रूस के द्वारा तैयार वैक्सीन का नाम भी क्या था? यहाँ पर स्पुतनिक वन ही था, ठीक है ना। तैयार वैक्सीन का नाम भी क्या था? स्पुतनिक वन ही था। इस बात को भी याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मेरा नाम रितु है, मैं आपके साथ यदुवंशी सक्सेस पॉइंट प्लेटफॉर्म के माध्यम से जुड़ी हुई हूँ, सभी बच्चे याद रखिएगा, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे बेटा क्या पूछा गया है, माउंट एवरेस्ट या फिर बेटा एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली दूसरी भारतीय महिला कौन थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाली दूसरी भारतीय महिला कौन थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो एवरेस्ट शिखर पर पहले नंबर पर कौन चढ़ी थी? बछेंद्री पाल। पहले नंबर पर यदि बात की जाए तो फर्स्ट नंबर पर भारत की तरफ से कौन चढ़ी थी? बछेंद्री पाल। और सेकंड नंबर पर कौन चढ़ी थी? आपके बेटा संतोष यादव, ठीक है ना। सेकंड नंबर पर कौन चढ़ी थी? संतोष यादव चढ़ी थी। और ये दो बार माउंट एवरेस्ट चढ़ के आई, ठीक है ना। दो बार क्या चढ़ी है? ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी है, इस बात को भी याद रखना। आपका फ्रेंड्स यदि तुमसे पूछ लिया जाए माउंट एवरेस्ट पे सबसे पहले चढ़ा कौन था? सबसे पहले महिला चढ़ी थी जुनको तेबई, ठीक है ना। सबसे पहली जो महिला थी वो कौन थी? जुनको तेबई थी। और जुनको तेबई कहाँ की है? जापान की, ठीक है ना। जुनको तेबई कहाँ की है? जापान की, जो सबसे पहले क्या चढ़ी थी? माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर आपका friend Santosh Yadav correct answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संतोष यादव करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है, समझ में आ गई बात? आप लोगों को यहाँ पर कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले चढ़ने वाली महिला जुनको तेबई, कहां से थी? जापान से थी। दूसरा क्वेश्चन, भारत की पहली महिला कौन थी? आपकी फ्रेंड्स बछेंद्री पाल। सेकंड नंबर पर कौन चढ़ी? आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर संतोष यादव। सभी क्वेश्चंस आप क्लियर कर लीजिए ताकि फ्रेंड्स आपके क्वेश्चन में किसी भी प्रकार की कोई डाउट ना रहे। संतोष यादव कहां से रिलेट करती हैं? तो लिख लीजिएगा बेटा हरियाणा से, ठीक है ना। संतोष यादव कहां से रिलेट करती हैं? हरियाणा से रिलेट करती हैं। और ये आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पेंसिल का लेड है, पेंसिल का लेड कैसा होता है आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आरामदारी से पढ़ा करो बैठ के, क्वेश्चनों को समझने की कोशिश किया करो। आप लोगों के पास बेटा इतना ही वक्त बचा हुआ है कि या तो इसको आप सोने में गुजार दीजिए या इसको सोना बना लीजिए, ठीक है ना। अब जो तुम्हारे पास वक्त बचा हुआ है ना, ये आपका बेटा यहाँ पर गेम चेंजर टाइम है, ठीक है ना। ये जो टाइम आपके पास बचा हुआ है ये आपका गेम चेंजिंग टाइम है, यानी कि आप जैसा आप बीज बोओगे वैसी ही आपको फसल काटने को मिलेगी, जैसा आप बीज बोओगे वैसी आपकी फसल है वो काटने को आपके लिए तैयार मिल जाएगी। तो आपका फ्रेंड्स पेंसिल का लेड किसका बना होता है? ग्रेफाइट का। किसका बना होता है बेटा? ग्रेफाइट का बना होता है। ग्रेफाइट किसका अपरूप है? तो सभी बच्चों को पता है कि मैडम ग्रेफाइट अपरूप है किसका? यहां पर कार्बन का। ग्रेफाइट किसका अपरूप है बेटा? कार्बन का अपरूप है, सभी बच्चे याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बेटे आपसे क्या पूछा गया है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पेनिसिलिन किसकी, यहाँ पर बेटा पेनिसिलिन क्या था? एक एंटीबायोटिक्स थी। पेनिसिलिन क्या था? ये एक एंटीबायोटिक है जो हमारे शरीर से बैड बैक्टीरिया को खत्म करती है, गुड बैक्टीरिया को यहाँ पर दोबारा से रिचार्ज करती है। तो आपका बेटा पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? सभी बच्चे याद रखिएगा, option number B Alexander Fleming ने। किसने की थी बेटा? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है, जिसके द्वारा किसकी खोज की गई थी? पेनिसिलिन की खोज की गई थी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया नेत्र दोष से दूर करने के लिए कौन सी तकनीक का यूज किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जैसे मान लीजिए हमारी आंखों में प्रॉब्लम हो जाती है तो उन प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, क्या करने के लिए, उन प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए आपको फ्रेंड्स बताना है किस तकनीक का प्रयोग किया जाता है। सोनोग्राफी का यूज होता है या लेजर तकनीक का प्रयोग होता है या सीटी स्कैन का प्रयोग होता है या एक्स किरण का। तो आप सभी बच्चे जानते हैं कि जब हमारी आंखों में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो उसके लिए बेटा कौन सी तकनीक का यूज किया जाता है? लेजर तकनीक का यूज किया जाता है। किसका यूज होता है? लेजर तकनीक का यूज होता है। आपका friends option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। एक्स किरण से बेटा टूटी हुई हड्डियों का पता लगाते हैं ना, एक्स किरण से किसका पता लगाते हैं? टूटी हुई हड्डियों का पता लगाया जाता है। आपका फ्रेंड सिटी स्कैन से किसका पता लगाया जाता है? मस्तिष्क के विकार का, है ना। मस्तिष्क विकार के लिए किसका यूज किया जाता है? सिटी स्कैन का। और सोनोग्राफी किसके लिए की जाती है बेटा? भ्रूण की जांच के लिए, ठीक है ना। भ्रूण की जो यहाँ पर स्थिति की जांच है उसके लिए किसका यूज किया जाता है? सोनोग्राफी का यूज किया जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लेजर। कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन है कहलाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये क्वेश्चन तो बेटा आपका very very most important question है आपका बेटा, very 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 most important question है। ध्यान से सुनिएगा कि कौन सा हार्मोन है जिसको लड़ो उड़ो हार्मोन कहा जाता है। तो आप सभी बच्चे जानते हैं कि लड़ो उड़ो हार्मोन के नाम से लड़लो कौन जाना जाता है? एड्रेनल हार्मोन, ठीक है ना। लड़ो उड़ो हार्मोन के नाम से कौन जाना जाता है? एड्रेनल हार्मोन। एड्रेनल हार्मोन है वो कहां से निकलता है? अधिवृक्क ग्रंथि से। ये कहां से रिलीज होता है बेटा? अधिवृक्क ग्रंथि से रिलीज होता है। आप लोगों ने देखा होगा ना कि हम लोगों की कोई बात, जैसे मान लीजिए आपका सपोज कीजिए आपका रिजल्ट है, आप पढ़ने लग रहे हो, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आ जाए, ठीक है, बहुत अच्छा आएगा तो एकदम से हम लोगों को बहुत ज्यादा खुशी होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो एकदम से हमारा ब्लड प्रेशर हाई होगा, और जब हमारे के ऊपर कोई बढ़िया सा दुख पड़ जाता है तो एकदम से हमारा बीपी लो होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि ये लड़ो उड़ो हार्मोन क्या करता है? हमारे शरीर के ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने का काम करता है। तो आपका फ्रेंड्स एड्रेनल है जो लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है। ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ये क्वेश्चन आप सभी ने पढ़ा हुआ है। ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर स्थित है? आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, है ना। ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या है? ग्रेट बैरियर रीफ। ऑस्ट्रेलिया ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहां पर एक भी ज्वालामुखी नहीं है, ठीक है ना। यहां पर क्या नहीं है बेटा? यहां पर एक भी, यहां पर एक भी ज्वालामुखी नहीं है, है ना। एक भी क्या नहीं है? ज्वालामुखी नहीं है। सभी बच्चे याद रखिएगा, ये बात आपकी सही है। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स अगली जो बात आती है वो अगली बात क्या है कि ये आपका बेटा सबसे छोटा महाद्वीप है। क्या है? सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है आपका फ्रेंड्स? यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। साथ ही फ्रेंड्स ऊन का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? तो ऊन का उत्पादन सबसे अधिक आपका फ्रेंड्स कहाँ पर होता है? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के अंदर होता है आपका फ्रेंड्स। इसके बाद में यहाँ पर फ्रेंड्स अगली बात, इसकी राजधानी क्या है? कैनबरा। इसकी राजधानी क्या है? कैनबरा इसकी राजधानी है, सभी बच्चे याद रखेगा। और आपका ग्रेट बैरियर रीफ भी कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही पाया जाता है। रामसर सम्मेलन का लक्ष्य खालिस्तान का संरक्षण करना है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना। ये रामेश्वर वाला जो सम्मेलन है ये आपका very very most important question है। रामेश्वर सम्मेलन से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। रामेश्वर सम्मेलन किससे यहाँ पर रिलेट करता है बेटा? आर्द्र भूमि से, ठीक है ना। जो आपके बेटा वेटलैंड है उनसे क्या रिलेट करता है? यहाँ पर आर्द्र भूमि से रिलेट करता है आपका रामेश्वर सम्मेलन। और भारत के इकहत्तर यहाँ पर बेटा ऐसे यहाँ पर क्या है? राष्ट्रीय उद्यान है जो किसके अंदर सम्मिलित है? आर्द्र भूमि के अंदर सम्मिलित है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा बेटा, आपसे क्या पूछा गया, बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन दिया गया है।
निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश की सीमा के साथ नहीं लगती? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ मेरे लाडलो, ध्यान दीजिएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे पहले क्वेश्चन के साथ जुड़ें, पहले क्वेश्चन के साथ जुड़े, अपनी तैयारी को बेहतर करें, क्योंकि अब की बार एग्जाम पार। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा मध्य प्रदेश की सीमा से नहीं लगती? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर फ्रेंड्स आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारह का ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स सी, उड़ीसा की, है ना। किसकी सीमा नहीं लगती है आपकी फ्रेंड्स? उड़ीसा की। लगती किसकी है? उत्तर प्रदेश की भी लगती है, और किसकी लगती है? राजस्थान की भी लगती है, और किसकी लगती है? यहाँ पर फ्रेंड्स गुजरात की भी लगती है। तो option number C right answer हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर तुम गलती करते हो। पूछती कुछ हूं बताते कुछ हो, पूछती इस क्वेश्चन में कुछ हूं लेकिन बताते कुछ हो। ध्यान से सुनेगा कि प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस में हरे पौधे द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? आपसे मैंने क्या पूछा है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? जब आपसे पूछा जाएगा प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस छोड़ी जाती है, तो छोड़ने की वाली गैस होती है बेटा ऑक्सीजन। छोड़ी कौन सी जाती है? ऑक्सीजन गैस है जो आपकी रिलीज की जाती है। क्या की जाती है बेटा? ऑक्सीजन गैस को रिलीज किया जाता है। और एब्जॉर्ब कौन सी गैस होती है? तो एब्जॉर्ब यानी कि अवशोषित की जाती है आपकी बेटा यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना। जब आपसे पूछा जाएगा प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस इस्तेमाल की जाती है, तो इस्तेमाल की जाती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, और छोड़ी कौन सी जाती है? ऑक्सीजन। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? रक्त में एंटीबॉडी और एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्लास में आए हैं तो आप आए क्यों हैं? आप यहाँ पर पढ़ने के लिए, मान लीजिए कोई भी किताब उठाते हैं या किसी भी पेज पर पढ़ने जाते हैं, तो आपके किताब को उठाने का या पढ़ने का एक ही रीजन है, एक ही पर्पज है कि हमें कुछ सीखना है। हमें क्या करना है? कुछ सीखना है, वो चीज सीखनी है जो हमें अपने लक्ष्य तक लेके जाए। यदि आप पढ़ने के लिए आए तो आरामदारी से पढ़ें, ठीक है ना। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसे सीरोलॉजी कहा जाता है। क्या कहते हैं बेटा? सीरोलॉजी कहते हैं। किसको कहते हैं? कि रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को सीरोलॉजी के नाम से जाना जाता है। सभी बच्चे याद रखिएगा। गायकन यहाँ पर क्या गायनोकोलॉजी कौन होती है? गायनेकोलॉजी होती है जो बेटा स्त्री रोग विशेषज्ञ होती है। क्या होती है? स्त्री रोग विशेषज्ञ कौन होती है? गायनेकोलॉजिस्ट। यहाँ पर क्या विशेषज्ञ को कहा जाता है? गायनेकोलॉजिस्ट। और आपका बेटा स्त्री रोग, लॉजी का मतलब क्या है? अध्ययन। स्त्री रोग का जो अध्ययन होगा, मतलब लेडीज से संबंधित जो रोग है उनका जो अध्ययन होता है वो किस में आता है? गायनेकोलॉजी में आता है, ठीक है। बायोलॉजी का मतलब बेटा आपके यहाँ पर जीव विज्ञान का अध्ययन, और हिस्टोलॉजी आपका फ्रेंड्स ऊतकों का अध्ययन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट आपसे पूछा संसार का सबसे बड़ा पुष्प किसके द्वारा उत्पन्न होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। संसार का सबसे बड़ा पुष्प, पुष्प का मतलब होता है फूल, किसके द्वारा उत्पन्न होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे सभी बच्चे जीके की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। शाम को साढ़े नौ बजे रीजनिंग की क्लास और सुबह आपकी बेटा साढ़े छह बजे यहाँ पर जबरदस्त क्लास रहेगी हिंदी की, तो सॉरी जीके की, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें। और यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रफलेशिया। वो कहते हैं ना कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। तो ये जो आपका रफलेशिया है ना, ये रफलेशिया भी कहने को तो संसार का सबसे बड़ा फूल है, लेकिन बेटा ये एक ऐसा फूल है जिसको ना तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर ऑर्नामेंट यानी कि सजावट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, ना ये देखने में आपका बेटा क्या है, इसके अंदर से बदबू इतनी ज्यादा आती है, इसको स्मेल भी नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ ये बेटा कैसा होता है, कीट भक्षी होता है, यानी कि ये कीड़ों को खाने का काम करता है। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आग का यहाँ पर क्या, आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है, तो आलू का खाया जाता है तना। आलू का क्या खाते हैं, तना, है ना। इसके बाद में प्याज का भी क्या खाते हैं बेटा, तना खाते हैं, सही बात है। जड़ किसकी खाई जाती है, गाजर की। जड़ किसकी खाते हैं, गाजर की। गाजर के बाद में मूली की, मूली के बाद में शकरकंद की क्या की जाती है, यहाँ पर गाजर खाई जा, यहाँ पर क्या इनकी जड़ें खाई जाती हैं, याद रखिएगा। कलिका आपकी बेटा किसकी होती है, लौंग की। लौंग की हम जो यहाँ पर कन्वर्ट करते हैं वो किससे होती है, आपकी फ्रेंड्स कलिका से, और फल से आपका बेटा कर सकते हैं मूंगफली, ठीक है ना। फल आपकी मूंगफली भी है। इसके बाद में आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या, इसके अलावा आप बेटा टमाटर है उसको भी किसमें लेते हैं, फल के अंदर लेते हैं। आपका फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखेगा, मदर टेरेसा का जन्म किस देश में हुआ था या उनकी जन्मभूमि क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मदर टेरेसा की जन्मभूमि कौन सी है, तो मदर टेरेसा का जन्म कहां पर हुआ था आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक अल्बानिया में, ठीक है ना। मदर टेरेसा जी का जन्म किसमें हुआ था, अल्बानिया के अंदर हुआ था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। इन्हें शांति के क्षेत्र में क्या मिला था बेटा, शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार, और इसके साथ ही इन्हें बेटा क्या मिला था, यहाँ पर भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपका बेटा भारत रत्न पुरस्कार, इन दोनों में कंफ्यूजन रहता है, इस कंफ्यूजन को थोड़ा सा क्लियर कीजिएगा कि यहाँ पर शांत नोबेल पुरस्कार को तो हम कर देते हैं रतन, भारतीय रत्न पुरस्कार, और रत्न पुरस्कार को कर देते हैं नोबेल पुरस्कार। तो नोबेल पुरस्कार पहले मिला 1979 में और फिर मिला भारत रत्न पुरस्कार 1980 के अंदर, मिले एक साल के डिफरेंस पर ही है, लेकिन आपका फ्रेंड्स पहले नोबेल पुरस्कार और उसके बाद में भारत रत्न पुरस्कार दिया गया है।
चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चाय के पौधे का वेजिटेटिव नाम क्या है, तो सभी बच्चे जानते हैं चाय के पौधे का वेजिटेटिव नाम होता है थियासाइनेसिस। क्या होता है बेटा? थियासाइनेसिस है, जो क्या होता है, चाय के पौधे का नाम होता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर चाय में कौन सा रसायन पाया जाता है, ये क्वेश्चन आता है ना कि चाय में चा, चाय में कौन सा रसायन होता है, तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जब पूछा जाता है कौन सा रसायन होता है तो थीन। आपका फ्रेंड्स क्या पाया जाता है, थेनिक एसिड पाया जाता है या थीन पाया जाता है। आप बेटा इस बात को भी याद रखिएगा, option number B right answer हो जाएगा। निम्न में से सुचालक पदार्थ कौन सा है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सबसे पहले सुचालक का मतलब पता होना चाहिए। सुचालक का मतलब होता है जो कंडक्टर है, अपने अंदर से हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने वाले को हम सुचालक कहते हैं, कंडक्टर कहते हैं। तो आपका बेटा प्लास्टिक अपने अंदर से ना हीट को प्रोड्यूस रिलीज करने देती है प्लास्टिक को, इसीलिए तो हमारे यहाँ पर जो आपके बेटा प्लायर्स होते हैं, प्लग यहाँ पर, वो किसके बने होते हैं, प्लास्टिक के बने होते हैं। इसके बाद में सूखी लकड़ी है बेटा, वो भी इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर नहीं है। रबड़ है, वो भी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर नहीं है। एक ही है, वो है आपका लोहा, ठीक है ना। इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर कौन है, लोहा है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। संक्षिप्त नाम में सार्स में ए शब्द का अर्थ क्या है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आप लोगों ने ये शब्द कई बार सुना हुआ है, ये सारस जो शब्द है ना, साइंस का एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर बार एग्जामिनर अपना पत्ता, ये जो ताश का पत्ता है ना, एग्जामिनर हर बार हमारे जो कॉम्पिटेटर हैं, जो एस्पिरेंट है, उनके सामने फेंकता है। ये सारस वाला साइंस का क्वेश्चन हर बार आपके एग्जाम में डाला जाता है। इसमें कभी ए की फुल फॉर्म पूछ लेते हैं तो कभी आर की फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, कभी एस की फुल फॉर्म पूछ लेते हैं। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर एस यानी कि सिरवी, एस का मतलब क्या होता है सिरवी, ए का मतलब होता है अक्यूट, ए का मतलब क्या होता है अक्यूट, are का मतलब होता है रिस्पिरेटरी, आपका बेटा क्या होता है रिस्पिरेटरी आपका फ्रेंड्स। इसके बाद में एस का मतलब होता है सिंड्रोम, आपका बेटा इसका मतलब क्या होता है सिंड्रोम। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, अक्यूट। ए की फुल फॉर्म पूछी है तो अक्यूट आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर क्या सिरवी एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम आपका फ्रेंड्स यहाँ पर फुल फॉर्म है, जिसमें ए आपका क्या है अक्यूट। रामनाथ कोविंद भारत के खालिस्तान राष्ट्रपति थे, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। रामनाथ कोविंद हमारे देश के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे जानते हैं हमारे देश के यहाँ पर फ्रेंड्स चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में कौन, किसने शपथ ली थी, रामनाथ कोविंद में। हमारे देश के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली, रामनाथ कोविंद जी ने। आपका फ्रेंड्स ग्यारहवें राष्ट्रपति कौन थे, एपीजे अब्दुल कलाम, सही बात है ना। एपी एपीजे अब्दुल कलाम क्या थे आपके फ्रेंड्स यहाँ पर ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। बारहवें राष्ट्रपति कौन थी? डॉक्टर प्रतिभा देवी सिंह, यहाँ पर डॉक्टर है श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, है ना। बारहवीं राष्ट्रपति कौन थी? यहाँ पर डॉक्टर है प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी, सभी बच्चे याद रखिएगा। और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर तेरहवें राष्ट्रपति कौन बने थे? प्रणब मुखर्जी जी, ठीक है ना। प्रणब मुखर्जी क्या बने थे यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे तेरहवें राष्ट्रपति। तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर क्या, चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ किसने ली? रामनाथ कोविंद जी ने ली। ग्यारहवें रूप के रूप में एपीजे अब्दुल कलाम ने ली। यहाँ पर बारहवें रूप में किसने ली? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने। साथ ही देश की पहली महिला प्रधानमंत्री भी श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ही बनी थी। और तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में प्रणब मुखर्जी थे, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि सभी अमल में जल में घुलकर क्या प्रदान करते हैं, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जब एसिड्स को हम किसमें डिसॉल्व करते हैं? पानी में डिसॉल्व करते हैं। जब एसिड को क्या करते हैं बेटा, हम पानी के अंदर डिसॉल्व करते हैं तो वो हमें कौन सा आयन देते हैं, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जब भी किसी एसिड को पानी में डिसॉल्व करेंगे तो वहां पर फ्रेंड्स आपका H पॉजिटिव आयन आता है। क्या आता है? H positive ion. मान लीजिए हमने पानी को तोड़ा HOH में, तो ये पॉजिटिव किसके लिए होता है? एसिड के लिए। OH किसके लिए होता है? बेस के लिए। तो आपका फ्रेंड्स सभी अम्ल जल में घुलकर हमें क्या देते हैं? H पॉजिटिव आयन देते हैं। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। तेईस जनवरी को निम्न में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तेईस जनवरी को निम्न में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। साथ में सभी बच्चे याद रखेंगे, सुबह आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर नौ बजे, आपकी सुबह नौ बजे रहेगी बेटा किसकी क्लास, यहाँ पर मैथ्स की क्लास, सभी बच्चे याद रखिएगा। आपके लिए फ्रेंड्स पांच बजे शाम को रहेगी हिंदी की क्लास। हिंदी की क्लास के लिए सभी बच्चे पांच बजे तैयार रहेंगे। साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी रीजनिंग की क्लास। तो जिन भी बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें, लाइक काउंटर को भाई फटाफट से लाइक करेंगे। और यहाँ पर सभी बच्चे सुभाष चंद्र बोस जी को याद रखेंगे। तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाती है, जिसको पराक्रम दिवस के रूप में भी जाना जाता है, जिसको पराक्रम दिवस के रूप में भी जाना जाता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। सम्राट अशोक निम्न में से किस मौर्य शासक का पुत्र था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सम्राट अशोक बेटा किसका बेटा था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्या बात भाई, पढ़ने में मजा नहीं आ रहा क्या? जो लाइक काउंटर के अंदर आप लोगों ने इतनी गपलाबाजी कर रखी है, तो यदि आपको पढ़ने में मजा आ रहा है फटाफट से लाइक काउंट को लाइक करेंगे ताकि हमें भी आपसे एक मोटिवेशन मिलता रहे। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, सम्राट अशोक पुत्र थे ऑप्शन नंबर बी बिंदुसार के। किसके पुत्र थे बेटा? बिंदुसार के पुत्र थे कौन? सम्राट अशोक। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोई भी बच्चा भूलेगा नहीं। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे बेटा क्या पूछा गया है, आपको यहां पर बताना है सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ था, सभी को पता है ना कि प्लासी का जो युद्ध है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। आपका फ्रेंड्स किसके बीच में हुआ था? सिराजुद्दौला और साथ ही आपका रॉबर्ट क्लाइव के बीच में, ये भी बात सभी को पता है, है ना। रॉबर्ट क्लाइव और दूसरा कौन था यहाँ पर फ्रेंड्स आपका दूसरा था कौन? सिराजुद्दौला। अब तुम्हारा क्वेश्चन क्या है उस बात को सुनिएगा कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था, उसकी पीठ में खंजर गोपने का काम किया था। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सत्रह सौ सत्तावन में जो प्लासी का युद्ध हुआ था इसमें इनकी पीठ, सिराजुद्दौला की पीठ में खंजर भोंकने का काम किसने किया? मीर कासिम ने किया। किसने किया? मीर कासिम ने किया। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक ना। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखेगा। बक्सर की लड़ाई खालिस्तान वर्ष में लड़ी गई थी, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, सभी बच्चे बताएंगे कि बक्सर की लड़ाई को कब लड़ा गया था। आपका फ्रेंड सभी बच्चे जानते हैं कि बक्सर की लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ चौसठ में। कब हुई थी? सत्रह सौ चौसठ में बक्सर की लड़ाई हुई थी, सभी बच्चे याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, है ना, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम जो हुआ था वो आपका बेटा कब हुआ था? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ आपका बेटा अठारह सौ सत्तावन में। आपका बेटा पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत की पहली लड़ाई, है ना, पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो कब हुई आपकी फ्रेंड्स? पंद्रह सौ छब्बीस में हुई। और साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर अगली जो बात आती है पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ हल्दी घाटी का युद्ध, ठीक है ना। हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था आपका फ्रेंड्स कब हुआ? पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, सभी बच्चे याद रखिएगा। और यहाँ पर बक्सर की जो लड़ाई है उसमें कौन था? रॉबर्ट मुनरो था, ठीक है ना। इसमें कौन था? रॉबर्ट मुनरो था, जिसके द्वारा आपका फ्रेंड्स अंग्रेजों की तरफ से ये लड़ाई लड़ी गई थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, चौसा का युद्ध हुमायूं और किसके बीच लड़ा गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चौसा का युद्ध हुमायूं और किसके बीच में लड़ा गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस करेंगे। और यदि बेटा वास्तविकता में आप पढ़ना चाहते हैं, अपने आप को अब की बार अपने माँ बाप के सपने को पूरा करना चाहते हैं, तो बेटा टाइम पर क्लास में, ठीक है ना। आप लोगों से सिर्फ मैं हाथ जोड़कर एक ही रिक्वेस्ट करती हूँ कि बेटा यदि आपको यदुवंशी सक्सेस पॉइंट प्लेटफॉर्म पर विश्वास है, यदि आप हमारे साथ जुड़ने यहाँ पर क्लासेस लेने में सेटिस्फाई हैं, तो बेटा टाइम पर क्लास में आए। आप लोगों से सिर्फ एक ही चीज तो मांगी कि टाइम पर क्लास में आए, टाइम को वक्त दें। उसके अंदर जो मैं तुम्हारे लिए चार चार पांच पांच घंटे मेहनत करके पीडीएफ क्रिएट करती हूँ, अरे पढ़ा तो करो उसको कि मैडम कैसे क्वेश्चन आपके लिए लेके आई है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, चौसा का युद्ध हुआ था हुमायूं और बेटा शेरशाह सूरी के बीच में। किसके बीच में हुआ था? शेरशाह सूरी के बीच में। और शेरशाह सूरी बेटा कैसा शासक था? अफगान शासक था। शेरशाह सूरी कौन सा शासक था? अफगान शासक था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ए।
इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान कब बना था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन पर गौर कीजिएगा, मैंने तुमसे क्वेश्चन क्या पूछा है? मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान कब बना था? तो इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान कब बना? आपका 1517 में। 1517 में क्या बना? इब्राहिम लोदी दिल्ली का सुल्तान बना। और 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में क्या, पानीपत की जो पहली लड़ाई हुई, पानीपत की पहली लड़ाई में यहां पर किसके हाथों मारा गया या किससे पराजित हुआ? यहां पर फ्रेंड्स बाबर से पराजित हुआ। बाबर से पराजित होने के बाद में दिल्ली सल्तनत का समाप्त होगी, ठीक है ना, दिल्ली सल्तनत खत्म होगी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, 1526। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ऐसा कौन सा यहाँ पर हार्मोन है जिसके अंदर आयोडीन की मात्रा पाई जाती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है, सभी बच्चे गौर से कीजिएगा। आयोडीन यहाँ पर क्या, आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे जानते हैं कि आयोडीन युक्त हार्मोन एक ही है, वो है आपका बेटा थायरोक्सिन हार्मोन। कौन सा हार्मोन है? थायरोक्सिन हार्मोन है जिसके अंदर आयोडीन पाई जाती है। और ये थायरोक्सिन हार्मोन कहां पर पाया जाता है? आपकी थायराइड में, ठीक है ना। थायराइड कहां पर पाई जाती है? गले के अंदर पाई जाती है। और जिसके अंदर किसकी आवश्यकता होती है बेटा? आयोडीन की आवश्यकता है। यदि ये ना मिले तो गलघेटू की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। क्या हो जाती है? गलघेटू की बीमारी बन जाती है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, आपसे क्या पूछा है, महात्मा गांधी ने किस वर्ष चंपारण सत्याग्रह का प्रारंभ किया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि महात्मा गांधी ने किस वर्ष यहाँ पर चंपारण सत्याग्रह का आंदोलन किया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है, सभी बच्चे इस क्वेश्चन का राइट आंसर देंगे। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आप सभी जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, तो आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, 1917 में चंपारण आंदोलन हुआ था, जिसका नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी ने किया था। और चंपारण कहां पर है आपका फ्रेंड्स? ये स्थित है बिहार में। कहां पर स्थित है? बिहार में स्थित है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, बिहार। आपका 1917 में चंपारण आंदोलन हुआ था, आप सभी बच्चे याद रखेगा। 1922 में बेटा क्या हुआ था? चोरी चोरी, यहाँ पर क्या, चोरी चोरा की घटना हुई थी, है ना। चोरी चोरा की घटना कब हुई थी आपकी फ्रेंड्स? 1922 में हुई थी। और 1927 के अंदर काकोरी कांड हुआ, ठीक है ना। 1927 में क्या हुआ था? काकोरी कांड हुआ था। और 1914 में पहला विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ, फर्स्ट या प्रथम विश्व युद्ध कब स्टार्ट हुआ था आपका फ्रेंड्स? 1914 में स्टार्ट हुआ था, इस बात को भी याद रखिएगा।
नेक्स्ट बेटा आपसे पूछा है भारत में किस नदी को दिहांग भी कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत में कौन सी नदी है जिसे दिहांग के नाम से भी जानते हैं? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सभी बच्चे जानते हैं कि भारत में दिहांग सिर्फ एक ही नदी को जाना जाता है और वो किसको? ब्रह्मपुत्र को। वो किसको जानते हैं? ब्रह्मपुत्र को जानते हैं। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, सभी बच्चे याद रखिएगा। शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। और आपका बेटा जब एग्जाम बिल्कुल सर पे आ रखा है उसके बावजूद भी आप क्लास में आते हैं, जाते हैं, आते हैं, जाते हैं, कहीं भी ईमानदारी से आप पढ़ नहीं रहे हैं, कहीं भी आपका मन नहीं लग रहा, आप लोग ना खुद से सेल्फ स्टडी कर रहे हैं ना जो टीचर आपको पढ़ाना चाहते हैं उसको पढ़ रहे हैं, तो बेटा फिर आप लोग ये बताइए ना अपने भविष्य के साथ इतना बड़ा खिलवाड़ क्यों करने लग रहे हैं? आप किसी और को धोखा नहीं दे रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो धोखा हो रहा है आपको खुद का धोखा खुद के साथ करने लग रहे हो। भाई ऐसा काम क्यों कर रहे हो आप लोग? आपका फ्रेंड्स यहाँ पर है शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो पित्त का निर्माण होता है आपका फ्रेंड्स यकृत में। कहां पर होता है? यकृत के अंदर पित्त का निर्माण होता है आपका फ्रेंड्स, जो कैसा होता है? क्षारीय। कैसा होता है? क्षारीय होता है आपका फ्रेंड्स, ये कड़वा होता है। और आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, सभी बच्चे याद रखिएगा। अग्निशामक फायर इंस्टिट्यूशन सबने देखा है आप लोगों ने बैंक वगैरह में या फिर आपके बेटा यहाँ पर किराना वगैरह की स्टोर है, कोई भी बड़ा मॉल है, उसके अंदर क्या होता है, एक रेड कलर का बेटा इस प्रकार से एक सिलेंडर लगा होता है। क्या लगा होता है? एक सिलेंडर लगा होता है। उस सिलेंडर को क्या कहते हैं? फायर इंस्टिट्यूशन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा ये अग्निशामक में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो अग्निशामक में किसका प्रयोग होता है? तो सभी बच्चे जानते हैं कि यहाँ पर बेटा कार्बन डाइऑक्साइड है जो क्या करती है, ऑक्सीजन की यहाँ पर बेटा जो यहाँ पर क्या है, आने का जो रास्ता है उसको ब्लॉक कर देती है और जिसकी वजह से आग रुक जाती है। तो option number D right answer हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड आग को बुझाने का काम करती है, इसीलिए अग्निशामक में किसका प्रयोग किया जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड का। आप लोगों ने देखा होगा ना बेटा कि यहाँ पर जब हम लोग मान लीजिए किसी को हमने यहाँ पर फिल्म वगैरह में देखते हैं या फिर आपने रियलिटी में भी कभी ऐसा मंजर देखा हो, तो कोई व्यक्ति यदि जल रहा है तो उसको क्या उड़ाया जाता है? कंबल उड़ा देते हैं। और कंबल उड़ाने के पीछे की वजह क्या होती है कि यहाँ पर कंबल ओढ़ने की वजह से जो ऑक्सीजन का कनेक्शन वो कट जाता है और जिससे वो आग बुझ जाती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि भोजन में ऊर्जा खालिस्तान में आकी जाती है। हम लोग भोजन जो खाने लग रहे हैं, हम जो फूड खाने लग रहे हैं, उस फूड के अंदर हमने कितनी यहाँ पर बेटा ऊर्जा प्राप्त की, उसको हम किस में कैलकुलेट करते हैं? तो उसको हम कैलकुलेट करते हैं यहाँ पर बेटा किसमें? कैलोरी में, ठीक है ना। हमने कितनी ऊर्जा प्राप्त की, हमने कितना घी खाया, उसके अंदर कितनी ऊर्जा कैलोरी थी आपका बेटा, हमने जो दूध पिया उसके अंदर कितनी कैलोरी थी, ये सभी की सभी किसमें मापी जाती है। तो ऊर्जा को हम लोग आंकते हैं कैलोरी के अंदर। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
खालिस्तान से संबंधित बीमारी जानने के लिए ईसीजी किया जाता है। ईसीजी का प्रयोग बेटा किसके लिए किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आप सभी जानते हैं एक होता है ईईजी, एक तो क्या होता है बेटा आपका ईईजी होता है और दूसरा होता है लाडलो ईसीजी। जब तुमसे पूछा जाएगा ईईजी तो ये होता है बेटा मस्तिष्क के लिए, ये किसके लिए होता है, मस्तिष्क यानी कि आपके ब्रेन के लिए। और जब तुमसे पूछा जाता है ईसीजी तो ये आपके बेटा होता है हार्ट के लिए, ठीक है ना। ये किसके लिए होता है आपका हार्ट यानी कि हृदय के लिए। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हृदय, ठीक है ना। हृदय के लिए क्या किया जाता है, ईसीजी किया जाता है, सभी बच्चे याद रखेगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जगह चिकन करी कढ़ाई के लिए प्रसिद्ध है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चिकन करी की जो कढ़ाई है उसके लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है, तो सभी बच्चे याद रखेगा नवाबों का शहर लखनऊ है, जहां पर बेटा चिकन करी की क्या की जाती है, कढ़ाई की जाती है। क्या की जाती है, नवाबों के शहर में चिकन करी की कढ़ाई होती है और जो इसके लिए प्रसिद्ध भी है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बेटा आपसे पूछा है निम्नलिखित में से क्या रबी की एक फसल है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आप लोगों को ये चीज पढ़ा रखी है, आपके बेटा फसलों को तीन हिस्सों में बांटा गया है। मेन रूप से होती है आपकी फ्रेंड्स एक रबी की फसल और दूसरी होती है आपके बेटा खरीफ की फसल, ठीक है ना। दो फसलें आपकी मेन मानी जाती है, एक तो रबी की फसल और दूसरी होती है आपकी बेटा खरीफ की फसल, ठीक है। आपकी फ्रेंड्स इन दोनों के बीच की जो फसल होती है वो होती है जायद फसल। इन दोनों के बीच की फसल यानी कि जब ना तो रबी की फसल बोई जा सकती है और ना ही खरीफ की फसल बोई जा सकती है, तो उस टाइम पर बोई जाती है जायद फसल। तो आपकी फ्रेंड्स रबी की फसल मतलब कि सर्दी के समय में जो फसलें बोई जाती हैं, तो गेहूं है वो सर्दी में बोया जाता है, चना है वो भी सर्दी में बोया जाता है, मटर है वो भी सर्दी में बोया जाता है, गाजर है वो भी सर्दी में होती है, मूली है उसका भी सर्दी में होता है, इसके बाद में सरसों वो भी आपकी सर्दी में होती है। और इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स खरीफ की जो फसल है, खरीफ की फसल में बाजरा हो गया, गेहूं हो गया, ज्वार हो गया, आपका फ्रेंड बाजरा हो गया सॉरी, इसके बाद में आपका बेटा यहाँ पर ग्वार हो गया, ग्वार के बाद में ज्वार हो गया, मक्का हो गया, ये सभी के सभी किसमें होती हैं आपकी फ्रेंड्स खरीफ की फसल में होती हैं। तो option number D right answer हो जाएगा कि गेहूं आपकी कैसी है, रबी की फसल है, ठीक है। निजाम सागर बांध निम्न में से किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निजाम सागर बांध है निम्न में से किस राज्य में स्थित है, तो सभी बच्चे याद रखेगा कि निजाम सागर बांध बेटा तेलंगाना से रिलेट करता है। किससे रिलेट करता है, तेलंगाना से रिलेट करता है। कौन सा बांध, निजाम सागर बांध। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आपसे पूछ लिया बेटा सर्दियों के समय में हम जो कपड़े पहनते हैं ना वो कपड़े गहरे रंग के पहनते हैं। जो सर्दियों के अंदर आप कपड़े पहनते हो वो कैसे रंग के कपड़े होते हैं, गहरे रंग के। और गर्मियों के अंदर हम कैसे कपड़े पहनते हैं, फीके रंग के, मतलब सफेद कपड़े हम ज्यादा पहनना पसंद करते हैं क्योंकि सफेद कपड़ा क्या करता है, यहाँ पर हीट को रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब उसको वापस से भेज देता है। तो आपका फ्रेंड्स अब कारण क्या है कि सर्दियों में गहरे रंग वाले कपड़े पहनते हैं। क्यों सर्दियों में गहरे रंग के कपड़े क्यों पहनते हैं? क्योंकि यहाँ पर बेटा उष्मा का अधिक मात्रा में अवशोषण करते हैं। क्या करते हैं कि यदि हम लोग गहरे रंग के कपड़े पहनेंगे तो वो उष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं, और जिसके लिए हम गहरे रंग के कपड़े पहनते हैं, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में पहला मुगल सम्राट कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत में पहला मुगल सम्राट कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे आप सभी बच्चे Gk की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। सेकंड जो आपकी Gk की क्लास रहेगी वो रहेगी आपकी बेटा दोपहर में दो बजे, और तीसरी क्लास रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर सुबह साढ़े छह बजे। प्रतिदिन आपकी तीन क्लासेस Gk की रहेंगी और मैथ की क्लास रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर सुबह नौ बजे। तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना यहाँ पर नहीं किया है अभी तो फटाफट से बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि बेटा आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सके। तो सुबह भाई जिन बच्चों ने यहाँ पर मैथ की क्लास नहीं ली थी, कल कितने बच्चे हैं जो सुबह मैथ की क्लास में नौ बजे क्लास में तैयार मिलेंगे, फटाफट से कमेंट करिएगा। भारत में पहला मुगल सम्राट कौन था? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा बाबर। यहाँ पर पहला मुगल सम्राट था, है ना। सेकंड नंबर पर कौन था आपका फ्रेंड्स? यहाँ पर हुमायूं था। थर्ड नंबर पर कौन था? अकबर था। और आपका बेटा फोर्थ नंबर पर था जहांगीर, और पांचवें नंबर पर कौन था? यहाँ पर फ्रेंड्स शाहजहां था। सभी बच्चे याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, बाबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस इकाई का प्रयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सभी बच्चे जानते हैं। प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए कैंडेला का प्रयोग होता है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर एक, ठीक है ना। कैंडेला का प्रयोग किसके लिए होता है? प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए। इलेक्ट्रिक चार्ज को एम्पियर में, केल्विन को आपका फ्रेंड्स यहाँ पर टेम्परेचर मापने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन भारतीय संविधान के प्रारूपण के लिए जिम्मेदार संविधान सभा का हिस्सा नहीं था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि भारत का जो संविधान निर्माण किया गया था उसके लिए जो एक समिति बनाई गई थी, प्रारूपण समिति या कह सकते हैं प्रारूप समिति, उसमें कौन सा इनमें से सदस्य शामिल नहीं था जब उस समिति का गठन किया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो जब आपकी प्रारूप समिति को बनाया गया तो उस टाइम पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी थे, जवाहरलाल नेहरू भी थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल भी थे, लेकिन कौन नहीं था? महात्मा गांधी, ठीक है ना। उस टाइम पर कौन नहीं था? महात्मा गांधी नहीं था, बाकी आपके तीनों थे। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे देख लीजिएगा।
सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सोमनाथ मंदिर का जो क्वेश्चन है वो तो आपका very very most important question है, और यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे ज्यादा बार क्या हुई है, लूटपाट भी हुई है। तो आपको फ्रेंड्स बताना है कि सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है, फटाफट से कीजिएगा आंसर। और महमूद गजनवी ने सोमनाथ को बेटा कब लूटा था, एक बार ये भी साथ में बता देना, ठीक है ना। यहाँ पर महमूद गजनवी के द्वारा सोमनाथ मंदिर को कब लूटा गया था इसके बारे में बताइएगा। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, गुजरात। गुजरात आपका राइट आंसर हो जाएगा। सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपका बेटा गुजरात राज्य में, जिसे एक हजार पच्चीस, यहाँ पर क्या पच्चीस और छब्बीस में, एक हजार पच्चीस छब्बीस में क्या किया गया था, लूटा गया था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नॉकडाउन या फिर नॉकआउट, नॉकडाउन और नॉकआउट किस खेल से जुड़े हैं आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। एक तो आपका बेटा क्या है, नॉकडाउन। नॉकडाउन का मतलब क्या होता है, आप यहाँ पर जो बॉक्सिंग होती है, बॉक्सिंग के अंदर जो ग्लव्स पहने हुए हैं, ये आपका नॉकडाउन, इसको यदि हाथों को नीचे कर लेते हैं तो ये होता है नॉकडाउन, ठीक है ना। आपने जो यहाँ पर सेफ्टी गार्ड लगाए, यहाँ पर मतलब हाथों को ऐसे कर रखा है, और यदि आप हाथों को नीचे कर लेते हैं तो वो किसमें आता है, नॉकडाउन में। और यदि आपने किसी को यहाँ पर ऐसा पंच मारा, वो जाके धरती पे ही पड़ गया, उसके बाद में उससे दोबारा उठा ही नहीं गया, तो उसको हम क्या कहते हैं, नॉकआउट कहते हैं। तो आपका फ्रेंड्स ये दोनों के दोनों शब्द किसके लिए यूज होते हैं, बॉक्सिंग में। ये दोनों के दोनों शब्द किसमें यूज होते हैं, बॉक्सिंग के अंदर यूज होते हैं। आपका friends option number B right answer हो जाएगा। हॉकी शब्द का प्रयोग किसमें होता है, आपका हॉकी शब्द में स्टिक का प्रयोग होता है, है ना। स्टिक का प्रयोग किसमें होता है, हॉकी में। क्रिकेट में आपका बेटा गुगली शब्द का प्रयोग होता है। बैडमिंटन में आपकी बेटा यहाँ पर क्या होती है, चिड़ी, या फिर कहते हैं उसको कॉक। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रीय राजमार्ग छियासठ, राष्ट्रीय राजमार्ग छियासठ को पहले किस नाम से जाना जाता था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। नेशनल हाईवे जो आपका बेटा क्या है 66, उसको पहले किस नाम से जानते थे, तो नेशनल हाईवे 66 को पहले जाना जाता था। यहाँ पर नेशनल हाईवे 17 के नाम से, किसके नाम से जानते थे, 17 के नाम से जानते थे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा निम्नलिखित में से किस राज्य में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अब देखो बेटा यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना, आप लोगों का ये क्वेश्चन इसका आंसर बता रहा है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बता रहा है, ये जो खादी शब्द है यही आपको क्या कर रहा है, इस क्वेश्चन का आंसर बता रहा है। अब बेटा यहाँ पर एक बात बताइए, जो खादी उद्योग है, कपड़ा उद्योग है, उसके लिए हमें किसकी जरूरत है? यहाँ पर कपड़ा यदि बनाना है, खादी का कपड़ा, सूती कपड़ा आपको बनाना है, तो उसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, कपास की जरूरत पड़ेगी। और आप लोगों को ये पता है कि कपास का उत्पादन सबसे ज्यादा कहां पर होता है, गुजरात के अंदर होता है। और जहां पर बेटा किसी चीज की अधिकता होती है वहीं पर तो, तो वो उद्योग लगता है। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिएगा कि खादी और ग्रामोद्योग आयोग कहां पर स्थित है? गुजरात के अंदर स्थित है। सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या यहां पर गुजरात करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखिए। कोई बात नहीं, आपकी मैथ की क्लास है सुबह नौ बजे रहेगी कल, तो आप सभी बच्चे नौ बजे मैथ की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। इसके बाद में पांच बजे आप सभी बच्चे हिंदी की क्लास के लिए और शाम को साढ़े सात बजे जीके की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए कौन सा ब्रिटिश अधिकारी जिम्मेदार था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, शाबाश। आंसर कीजिएगा कि जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए कौन सा ब्रिटिश अधिकारी जिम्मेदार था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हमेशा एक बात याद रखना कि अपने हौसलों को ये मत बना बताओ कि आपकी मुसीबत कितनी बड़ी है। आपके हौसलों को ये कभी मत बताओ कि आपकी मुसीबत कितनी बड़ी है, बल्कि अपनी मुसीबत को ये बताओ कि आपके हौसले कितने बड़े हैं, ठीक है ना। यदि आपका हौसला बुलंद है तो आप यदि किसी समस्या में फंसेंगे तो उसमें से निकल भी सकते हैं। और आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा कि आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस ही सबसे बड़ी ताकत है आप लोगों की। आपका बेटा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या, जनरल डायर। जनरल डायर है जिसे 1940 में यहां पर बेटा उधम सिंह के द्वारा मारा गया था। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स जनरल डायर ने क्या किया था, जलियांवाला बाग हत्याकांड का मेन जो यहाँ पर कांडी था वो कौन था, जनरल डायर था। मानव शरीर में यूरिया संश्लेषित होता है। हमारे शरीर के अंदर यूरिया का संश्लेषण कहां पर होता है? तो हमारे शरीर में यूरिया का संश्लेषण होता है आपके फ्रेंड्स यकृत में। कहां पर होता है? यूरिया का संश्लेषण हमारे यकृत में होता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा एंजाइम दूध के पाचन में सहयोगी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्न में से कौन सा एंजाइम है जो दूध के पाचन में सहयोगी, मतलब कि हमारे शरीर के अंदर जो दूध पचता है उस दूध को पचाने में कौन मदद करता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, अपना प्यार साथ विश्वास बनाए रखने के लिए। जो प्यारे साथी हमारे बचे हुए, यदि आपको बेटा पढ़ना अच्छा लग रहा है, आप हमारी क्लासेस से सेटिस्फाई हैं, तो एक बार सभी बच्चे दिल खोल के लाइक काउंट को लाइक करेंगे ताकि हमें भी आपसे एक मोटिवेशन मिलता रहे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपसे क्या पूछा है कि एंजाइम जो दूध को पचाने के लिए सहयोगी, तो सभी बच्चों को पढ़ा रखा है, सभी को पता है रेनिन नाम का एंजाइम है जो मैडम क्या करता है, दूध को पचाने का काम करता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगले बेटा आप देखो, ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये क्वेश्चन सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं है, इस क्वेश्चन के अंदर आपके आठ क्वेश्चन है। इस एक क्वेश्चन के अंदर आपके कितने क्वेश्चन है, आठ क्वेश्चन है। तो ध्यान से सुनिएगा, निम्नलिखित में से कौन सुमिलित नहीं है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पहली बात ध्यान से सुनिएगा, किलोवाट आवर, किलोवाट आवर बेटा किसके लिए होता है? आपका फ्रेंड्स किलोवाट आवर है वो आपका बेटा किलोवाट घंटा विद्युत के लिए यूज किया जाता है, इस बात को याद रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन आपका फ्रेंड्स, विद्युत को किसमें मापा जाता है? किलोवाट घंटे में नापा जाता है, इस बात को भी आपने याद रखना। दो क्वेश्चन हो गए। सेल्सियस आपका बेटा किसको इंडिकेट करता है? ताप को। सेल्सियस किसकी डिग्री होती है? ताप की डिग्री। और ताप की डिग्री क्या होती है? सेल्सियस। आपके चार क्वेश्चन।
आपका बेटा आर एच फैक्टर, आज आर एच फैक्टर जो होते हैं वो किसके लिए होते हैं? ब्लड के लिए। और ब्लड के लिए क्या होता है? आपका आर एच फैक्टर होता है। आपके बन गए छह क्वेश्चन। सात, आपका सातवां क्वेश्चन, रिएक्टर पैमाने से बेटा आर्द्रता को नहीं नापा जाता, रिएक्टर पैमाने से आपके भूकंप की तीव्रता को नापते हैं। किसको नापते हैं? भूकंप की तीव्रता को हम किससे नापते हैं? यहाँ पर क्या रिएक्टर पैमाने से नापते हैं। और रिएक्टर पैमाने से आपका बेटा आर्द्रता को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आर्द्रता को मापने के लिए यूज किया जाता है आपका फ्रेंड्स हाइग्रोमीटर का। किसका यूज किया जाता है? हाइग्रोमीटर का यूज किया जाता है। इस बात को भी याद रखिएगा। तो टोटल आपके नौ क्वेश्चन है जो एक क्वेश्चन के अंदर आपको याद हो गए। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेटा मैंने आपकी बात सुन ली है कि आपका मैथ कमजोर है, आपको मैथ बिल्कुल नहीं आता है, कोई बात नहीं, फिलहाल आपकी जीके की क्लास चलने लग रही है तो इस पर फोकस कीजिए, ठीक है ना। यार जब तुम लोग एक बात बताने लग जाते हो, पता नहीं बार बार copy paste copy paste copy paste क्यों करते हो। मैंने आपकी बात का जवाब दे दिया, कोई बात नहीं, आपको मैथ नहीं आता है, क्लास में सुबह नौ बजे वाली क्लास में आप आइए, मैथ को कुछ हम समझाने की कोशिश करेंगे, कुछ आप समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। बार बार एक ही चीज का तुम रीट सा तार देते हो ना, मेरे को बड़ा गुस्सा आता है, क्या एक ही चीज को कॉपी पेस्ट करते रहते हो। जराविक सेवन क्या है आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जराविक सेवन क्या है? तो जराविक सेवन का मतलब होता है कृत्रिम हृदय, ठीक है ना। जराविक सेवन का मतलब क्या होता है? कृत्रिम हृदय होता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या यहाँ पर जराविक सेवन आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है? कृत्रिम हृदय। आपका बेटा एक तो होता है सिस्मोग्राफ और दूसरा होता है सिस्मो, यहाँ पर बेटा रिएक्टर स्केल। आपका भूकंप को किस पे नापते हैं? तो भूकंप को नापते हैं सिस्मोग्राफ में, लेकिन भूकंप की तीव्रता को किस में नापते हैं कि भाई कितने जोर का झटका लगा था, तो वो जो झटका है ना, वो झटका किस में नापा जाता है? वो नापा जाता है आपके रिएक्टर स्केल में। बात समझ में आ गई? अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि मादा एनाफिलीज मच्छर से कौन सा रोग होता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर मादा एनाफिलीज मच्छर है वो किस रोग के लिए जिम्मेदार है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो मादा एनाफिलीज मच्छर आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा मलेरिया। मादा एनाफिलीज मच्छर है जो आपकी फ्रेंड्स मलेरिया रोग के लिए जिम्मेदार होती है। Option number B right answer हो जाएगा, सभी बच्चे देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी गुफा, यहाँ पर बेटा कौन सा युगम सही नहीं है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। इनमें से कौन सा युगम आपका सही नहीं दिया गया, फटाफट से दीजिएगा आंसर। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो भी फ्रेंड्स आपके सेशन में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। भीमबेटका की गुफा, इसको देखने से पहले देखते हैं आपका बेटा ऑप्शन नंबर की किसको यहाँ पर फ्रेंड्स आपका कोणार्क उड़ीसा को, कोणार्क मंदिर है वो कहां पर है? उड़ीसा के अंदर, जो बिल्कुल सही है, ठीक है। फतेहपुर सिकरी आपका बेटा उत्तर प्रदेश के अंदर है, जो बिल्कुल सही है। हम्पी की आपका बेटा हम्पी के खंडर है वो कर्नाटक में, ये बिल्कुल सही है। लेकिन भीमबेटका की गुफा बेटा छत्तीसगढ़ में नहीं है।
किसमें नहीं है? छत्तीसगढ़ में नहीं है। ये आपकी कहां पर स्थित है? मध्य प्रदेश में, ठीक है ना। ये कहां पर स्थित है? आपकी मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है। और छत्तीसगढ़ के अंदर क्या है? सीताबेग गुफा। कौन सी गुफाएं हैं? सीताबेग गुफा की जब बात आती है तो सीताबेग गुफा आपकी छत्तीसगढ़ में है। इस बात को भी याद रखना। यहां से भी बन गए आपके टोटल कितने? नौ क्वेश्चन, ठीक है ना। भीमबेटका गुफा मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में कौन सी गुफा? भीमबेटका गुफा। हम्पी के खंडर कर्नाटक में, कर्नाटक में किसके हैं? हम्पी के खंडर। फतेहपुर सिकरी उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में फतेहपुर सिकरी। कोणार्क मंदिर उड़ीसा में, उड़ीसा में कौन सा मंदिर है? कोणार्क मंदिर। और आपका छत्तीसगढ़ में सीताबेग गुफाएं। ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स ए, यहां पर गड़बड़ घोटाला किया गया है। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, निम्न में से कौन सी घटना 1905 के स्वदेशी आंदोलन की महत्वपूर्ण वजह थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका फ्रेंड्स यहां पर ध्यान से देखिएगा, 1905 के अंदर जो क्या हुई थी? स्वदेशी आंदोलन हुआ। वो स्वदेशी आंदोलन होने के पीछे की वजह क्या थी? भाई हम लोगों ने यहाँ पर स्वदेशी आंदोलन किया, उसके पीछे का कारण क्या था कि जिसके कारण हम लोगों को स्वदेशी आंदोलन करना पड़ा। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का right answer. Very good, very good, बहुत ही बेहतरीन जबरदस्त क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही अच्छी आपकी तैयारी है। मैं आपको हमेशा एक ही बात कहती हूँ बेटा, किसी और पर भरोसा करने से पहले, क्या करने से पहले? किसी और पर भरोसा करने से पहले खुद पर भरोसा करना स्टार्ट कर दीजिए। आप सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है ना। आप सब कुछ कर सकते हैं यदि आपको खुद पर भरोसा है तो। आपको फ्रेंड्स आपको किसी और के भरोसे की जरूरत नहीं है कि वो आप पर भरोसा करेंगे तभी आप कुछ भी करके दिखा सकते हो, ठीक है ना। यहां पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? बंगाल का विभाजन। क्या है? बंगाल का विभाजन जो 1905 में हुआ था, और बंगाल के विभाजन के कारण ही क्या हुआ था? यहां पर स्वदेशी आंदोलन हुआ। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? यहां पर एक, यहां पर मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ? 1906 में। मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ? 1906 में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन कब हुआ? 1885 में। और आपका फ्रेंड्स रोलेट एक्ट पास होना आपका 1919 में रोलेट एक्ट भारत आया, 1918 में पास हुआ। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? बंगाल का विभाजन। वातावरण की सापेक्ष आर्द्रता को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वातावरण के अंदर कितनी आर्द्रता है, कितनी ह्यूमिडिटी है, आपको बेटा इसका पता लगाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे यहां पर याद रखिएगा कि वायुमंडल की आर्द्रता को मापने के लिए हम यूज करते हैं हाइग्रोमीटर का, है ना। वायुमंडल की आर्द्रता को नापने के लिए किसका यूज करते हैं? हाइग्रोमीटर का। वायुमंडल के दाब, यहाँ पर बेटा वायुमंडलीय दाब है, वायुमंडलीय दाब को नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बैरोमीटर का। वायुमंडलीय दाब के लिए बैरोमीटर का यूज करते हैं। हाइड्रोमीटर में आपके बेटा जल की मात्रा को नापते हैं ना, जल की मात्रा को किसमें नापते हैं? हाइड्रोमीटर में नापते हैं। और एनीमोमीटर में बेटा हवा की गति नापी जाती है। क्या हवा की जो गति है वो किसमें नापते हैं? एनीमोमीटर में। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहां पर स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे याद रखिएगा, प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर Gk की क्लास, आपका फ्रेंड्स यहाँ पर साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर रीजनिंग की क्लास, और साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर सुबह साढ़े छह बजे रहेगी आपकी Gk की क्लास। तो जो भी बच्चे आज सच में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और यहाँ पर सभी बच्चे जानते हैं कि यहाँ पर बेटा उड़ीसा की पूर्व राजधानी क्या, उड़ीसा की पूर्व राजधानी का नाम था क्या? कटक। और कटक के अंदर ही क्या है आपका बेटा केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान स्थित है। आप सभी बच्चे याद रखिएगा, ठीक है। केंद्रीय प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र, जब आपसे क्या पूछा जाए, केंद्रीय प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र पूछा जाए तो आपका फ्रेंड्स वो कहां पर है? गांधीनगर में, है ना। केंद्रीय प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र कहां पर है? गांधीनगर के अंदर स्थित है। करनाल में क्या है? गेहूं का जिन बैंक है ना, गेहूं का जो जिन बैंक है वो कहां पर स्थित है? करनाल में स्थित है। और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर है अमृतसर में क्या है? स्वर्ण मंदिर। तो ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या हो जाएगा यहाँ पर? कटक करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि भारतीय परिषद अधिनियम, भारतीय परिषद अधिनियम में उन्नीस सौ यहाँ पर नौ लागू होने का के समय भारत का वायसराय कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर कि भारतीय परिषद अधिनियम 1909 लागू होने के समय भारत का वायसराय कौन था? तो आपका बेटा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, लॉर्ड मिंटो था, है ना। 1909 में क्या हुआ था यहाँ पर बेटा, क्या आया था यहाँ पर अंग्रेज मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंडल आया था, जिसमें मुसलमानों को अलग से मतदान करने के लिए क्या किया गया था, यहाँ पर फ्रेंड्स एक अलग क्षेत्र दिया था। और ये किस में आता है आपका, मार्ले मिंटो सुधार में आता है। और ये कब आया था, 1909 के अंदर आया। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके बेटा, आप लोगों ने यहाँ पर हमारे पढ़ाने को लाइक करा, उसके लिए भाई बहुत बहुत आपका दिल से आभार। निम्नलिखित में से किस राज्य में बुक्सा टाइगर रिजर्व स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जिसमें बुक्सा टाइगर रिजर्व स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। एक बात बताओ बेटा, आप लोग यहाँ पर एक मिनट के अंदर क्या पढ़ लेते हो, मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा है। मैं इतनी देर, देर से देखने लग रही हूँ, क्लास ओवरलैप होने लग रही है, एक बार उठती है फिर पड़ जाती है, एक बार उठती है फिर गिर जाती है, एक बार उठती है फिर गिर जाती है। बेटा एक मिनट में आप तीस सेकंड में क्या सीख रहे हो, क्या पढ़ने लग रहे हो, मेरे को यही नहीं समझ में आ रहा। यदि आपको लगता है भाई मेरे को नहीं पढ़ना है, कोई बात नहीं, आप रेस्ट कीजिए, क्लास को स्किप कर दीजिए, ठीक है। आपका जब एग्जाम हो जाए, एग्जाम का रिजल्ट आ जाए, आपके दोस्त अड़ोसी पड़ोसी लग जाए, उसके बाद में पढ़ लेना। ये पता है सर पर एग्जाम तांडव करने लग रहा है, उसके बाद में भी पढ़ने लिखने वाला कोई हिसाब किताब ही नहीं है। कोई बात है यहाँ पर फालतू में कॉपी पेस्ट करने लग रहे हैं, फालतू की बकवास करने लग रहे हैं।
तुम्हें पढ़ना है तो पढ़ो, नहीं पढ़ना तो आराम करो, घोड़े बेच के सो जाओ, ठीक है। आपका राइट आंसर हो जाएगा बुक्सा बाघ परियोजना कहां पर स्थित है? आपका बेटा बुक्सा टाइगर रिजर्व है, वो आपका बेटा पश्चिम बंगाल के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल आपका राइट आंसर हो जाएगा। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर नहीं गुजरती? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कर्क रेखा आपकी नहीं गुजरती है, ऑप्शन नंबर 58 का क्या यहां पर भी असम से, ठीक है ना, असम से होकर आपकी कर्क रेखा नहीं गुजरती, जबकि गुजरात से, राजस्थान से, त्रिपुरा से मिलाकर बेटा आपके टोटल कितने मिलकर यहाँ पर बेटा टोटल आठ राज्य हैं जिससे होकर क्या होती है, यहाँ पर आठ राज्यों से हमारी कर्क रेखा गुजरती है, कैंसर रेखा गुजरती है। और आपका फ्रेंड्स कर्क रेखा को दो बार काटती कौन सी नदी है? दो बार नदी काटती है आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर माही नदी, ठीक है ना। माही नदी क्या करती है? कर्क रेखा को दो बार काटने का काम करती है। तो आपका friends option number B Assam correct answer हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। बिग बैंग सिद्धांत किसने दिया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बिग बैंग सिद्धांत किसने दिया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो प्यारे साथी हमारे बच्चे में लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। मेरे मित्र पर गमछा झार आपका क्या है यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक है। और सभी बच्चे याद रखिएगा प्रतिदिन शाम को पांच बजे रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर हिंदी की क्लास, शाम को साढ़े सात बजे रहेगी आपकी लूसेंट जीके की क्लास, साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी रीजनिंग की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। और यहाँ पर बिग बैंग का सिद्धांत दिया गया था आपका फ्रेंड्स एडविन हबल के द्वारा। किसके द्वारा? एडविन हबल ने क्या दिया था? बिग बैंग का सिद्धांत दिया था। सभी बच्चे याद रखेगा। यहाँ पर कोपरनिकस ने बेटा किसके बारे में बताया था? सौरमंडल के बारे में, ठीक है ना। सौरमंडल के बारे में किसके द्वारा बताया गया था? तो कोपरनिकस के द्वारा। सभी बच्चे याद रखेगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? Edwin Hubble. मृच्छकटिकम में किसकी कीर्ति है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मृच्छकटिकम किसकी कीर्ति है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही बेहतरीन गजब का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छी आपकी तैयारी है। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? मृच्छकटिकम किसकी कीर्ति है? आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक शूद्रक की। किसकी कीर्ति है बेटा? शूद्रक के द्वारा मृच्छकटिकम नामक पुस्तक को लिखा गया है। माटी की जो यहाँ पर क्या है गाड़ी, वो यहाँ पर फ्रेंड्स किसकी है? शूद्रक की यहाँ पर कीर्ति है। थायराइड ग्रंथि द्वारा आयोडीन का प्रयोग खालिस्तान के निर्मित किया गया एक हार्मोन होता है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। खालिस्तान थायराइड हार्मोन द्वारा आयोडीन का प्रयोग करके निर्मित किया गया एक हार्मोन होता है। तो आपको फ्रेंड्स बताना है कि कौन सा हार्मोन, यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। आपका बेटा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा थायरोक्सिन, ठीक है ना। थायरोक्सिन हार्मोन है जो यहाँ पर बेटा थायराइड से रिलीज होता है, और कब रिलीज होता है, जब उसके अंदर किसका प्रयोग किया जाता है, यहाँ पर आयोडीन का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखेगा। इबन बतूता किस देश का नागरिक था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। इबन बतूता किस देश का नागरिक था, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। एक बात हमेशा याद रखना कि खुद को इतना परफेक्ट बनाओ, क्या कि खुद को इतना परफेक्ट बनाओ जिसने भी आपको ठुकराया है ना वो आपकी एक झलक पाने के लिए तरसे। यदि आपको परफेक्ट बनाना है तो खुद को परफेक्ट बनाइए, दूसरों के अंदर कमियां निकालने से अच्छा है अपने अंदर कमियां ढूंढिए, मेरे अंदर कमी क्या है और उस कमियों के ऊपर काम करना स्टार्ट कीजिए, ताकि फ्रेंड्स यहाँ पर जो आज आपकी निंदा कर रहे हैं, आपका तिरस्कार कर रहे हैं, आपको ये कह रहे हैं तेरे बस की कुछ भी बात नहीं है, वो लोग भी कल आपका यहाँ पर एक झलक पाने के लिए तरसे हैं। और वो कब होगा, जब मेहनत पर विश्वास करोगे, मेहनत करोगे। आपका बेटा इबन बतूता पैर के जूता जा पहुंचा जापान को, तो आपका फ्रेंड्स ये कहाँ का था, मार्को का। कहाँ था, का था, मार्को का था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number C. Fourth class की हिंदी की बुक में आता था ये चैप्टर, है ना। निम्नलिखित में से कौन सा बांध महाराष्ट्र में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा बांध है जो महाराष्ट्र में स्थित है, तो कोयना बांध है जो कोयना नदी पर है। कौन सी नदी पर है, कोयना नदी पर आता है आपका फ्रेंड्स क्या, यहाँ पर एक कोयना बांध, और जो किसमें है, महाराष्ट्र में स्थित है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखेगा। शीश महल या दर्पण का महल किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शीश महल या दर्पण का महल किस राज्य में स्थित है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो शीश महल या फिर दर्पण का जो महल है आपका फ्रेंड्स स्थित है पंजाब में। कहां पर स्थित है, पंजाब के अंदर स्थित है आपका बेटा क्या, दर्पण का महल। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सभी बच्चे याद रखेगा। नेक्स्ट बेटा बिल्कुल आपकी सुबह नौ बजे रहेगी मैथ की क्लास, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। सुबह आप नौ बजे तैयार रहेंगे मैथ की क्लास के लिए, ठीक है। और आपके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर ग्यारह बजे रहेगी सुबह रीजनिंग की क्लास, और आपके लिए दो बजे रहेगी यहाँ पर Gk की क्लास, ठीक है ना। दो बजे रहेगी आपकी Gk की क्लास। और जिन बच्चों ने भाई आज की मैथ की क्लास ली थी, आपको क्लास कैसी लगी भाई, आपके सर फीडबैक मांग रहे हैं क्योंकि आपके सर आज ड्यूटी गए हुए थे, इनको पता नहीं है, तो कैसा रहा आज का आपका, जिन बच्चों ने मैथ की क्लास ली थी हालचाल। यस बेटे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर कि विधान परिषद के एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल प्रत्येक खालिस्तान के बाद समाप्त हो जाता है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मैंने तुम्हें क्या बताया था कि विधान परिषद किसके बराबर होती है, विधान परिषद इज इक्वल टू आपका फ्रेंड्स यहाँ पर है राज्यसभा, है ना। विधान परिषद है और राज्यसभा क्या होता है, सेम सिस्टम होता है, यानी कि राज्यसभा का कार्यकाल भी छह वर्ष का होता है, विधान परिषद का कार्यकाल भी छह वर्ष का होता है, है ना। विधान परिषद का कार्यकाल भी कितने वर्ष का होता है, छह वर्ष का होता है।
राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य क्या होते हैं? एक तिहाई सदस्य दो साल के बाद में सेवानिवृत्त हो जाते हैं ना, दो वर्ष के बाद में सेवानिवृत्त होते हैं। सेम उसी प्रकार से विधान परिषद के भी एक तिहाई सदस्य क्या हो जाते हैं? दो साल के बाद में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर option number C right answer हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। चंद्रमा एक कब लॉन्च किया गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चंद्रमा एक है वो लॉन्च कब किया गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। वो कहते हैं ना कि मंजिल ही इंसान को चलना सिखाती है, मंजिल ही इंसान को चलना सिखाती है, सपनों के पर्दे आंखों से हटाती है, सपनों के पर्दे आंखों से हटाती है। किसी की बात से, किसी भी बात से हिम्मत मत हारना। कोई भी बात जो आपका डिमोटिवेट करने का काम करे, आपको परेशान करने का काम करे, तो किसी भी बात से हिम्मत ना हारना, क्योंकि ठोकरें ही इंसान को चलना सिखाती हैं। यदि हम लोग यहाँ पर शुरू में चलना सीखा, तभी दो चार बार ठोकर खा के गिरे, और गिरने के बाद में यदि दोबारा से खड़े ना होते तो बेटा आज तक हम खड़े हो ही नहीं पाते। आपका यहाँ पर चंद्रमा एक कब लॉन्च किया गया, तो सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर डी 2008 में। कब लॉन्च किया गया था? 2008 में लॉन्च किया गया, सभी बच्चे याद रखेगा option number D correct answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत की संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत की प्रस्तावना में कौन सा शब्द नहीं है, तो आप बेटा याद रखिएगा समानता भी है, प्रभुता भी है, बंधुत्व, यहाँ पर क्या बंधुत्व भी है, लेकिन समतावाद नहीं है, ठीक है ना। हमारी प्रस्तावना के अंदर कौन सा शब्द नहीं है, तो हमारी प्रस्तावना में सिर्फ एक शब्द नहीं है, समतावाद, बाकी सारे हैं। आपका बेटा यहाँ पर समानता, प्रभुता, बंधुता और धर्मनिरपेक्ष जैसे शब्दों का यूज किया गया है, लेकिन समतावाद जैसा कोई शब्द नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने डायनामाइट आविष्कार का श्रेय दिया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। डायनामाइट के आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें, क्या होगा इसका राइट आंसर। बेटे निम्नलिखित में से किसे डायनामाइट के आविष्कार का श्रेय जाता है? तो आपका फ्रेंड्स अल्फ्रेड नोबेल को। किसको जाता है? अल्फ्रेड नोबेल को यहाँ पर बेटा डायनामाइट के आविष्कार का श्रेय जाता है। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने क्या दिया? E is equal to M C square, है ना, E is equal to M C square किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया। आर्किमिडीज ने क्या दिया? लॉ ऑफ फ्लोटिंग का नियम, ठीक है ना। आर्किमिडीज ने क्या नाम नियम दिया था? लॉ ऑफ फ्लोटिंग। यहाँ पर किसके द्वारा दिया गया है? तो आपका फ्रेंड्स ये दिया गया है आर्किमिडीज के द्वारा। इस बात को भी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, अपना प्यार साथ विश्वास बनाए रखने के लिए।
आप लोग बेटा यहाँ पर क्या आप लोग टाइम पर क्लास में आए प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे। पहली क्लास जीके की रहेगी साढ़े सात बजे, दूसरी क्लास रहेगी आपकी फ्रेंड सुबह साढ़े छह बजे और तीसरी क्लास रहेगी आपकी बेटा दोपहर में दो बजे। आप चाहे किसी भी क्लास की तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपी पुलिस की तैयारी करो, बिहार पुलिस की तैयारी करो, आर्मी नेवी एयरफोर्स की तैयारी कीजिए, इसके साथ SSC GD, CPO, CGL, CHSL, SSC MTS, आपका बेटा स्टेनोग्राफर, किसी भी एग्जाम की जो भारत में कंडक्ट होता है, जहां पर भी आपसे रीजनिंग, जीके, जीएस पूछी जाती है, आपकी फ्रेंड्स हिंदी पूछी जाती है, मैथ पूछा जाता है, हर जगह पर आपके काम आएगा, ठीक है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, वो कहते हैं ना जिस प्रकार से तुम्हारी टीचर ऑल इन वन है, ऑलराउंडर है, वैसे आपका यदुवंशी सक्सेस पॉइंट चैनल भी क्या है, ऑलराउंडर है। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर लीजिए, आपको हर जगह पर फायदा मिलेगा। ऑप्शन नंबर सी माही नदी, आपका फ्रेंड्स यहाँ पर माही नदी है जो गंगा की सहायक नदी नहीं है, बाकी करमनासा, सोन, गंडक, महानदी, आपके बेटा यमुना, ये सभी की सभी क्या है, इसकी सहायक नदियों के अंदर सम्मिलित है। फूल गोभी किस प्रकार का पुष्प है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। फूल गोभी है वो किस प्रकार का पुष्प है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, फूल गोभी आपका बेटा किस प्रकार का पुष्प है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर द्विलिंगी है। क्या है, द्विलिंगी आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में खालिस्तान और बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में बताना है कि इसमें तिब्बत में इसको किसके नाम से जानते हैं, यहाँ पर साथ ही बांग्लादेश में आपको बता दिया कि भाई जमुना के नाम से जानते हैं। बांग्लादेश में तो किसके नाम से जानते हैं, जमुना के नाम से। अब तुमसे क्या पूछ लिया भाई, मेरे को ये बताओ कि तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है, तो सभी बच्चे याद रखिएगा तिब्बत में जानते हैं आपका बेटा सांगपो के नाम से। तो यहाँ पर क्या सांगपो के नाम से किसमें जानते हैं, आपका तिब्बत में जानते हैं। कहां से निकली है, मानसरोवर झील से निकलती है। आपकी ब्रह्मपुत्र जो नदी है वो कहां से निकलती है, तिब्बत में मानसरोवर झील से क्या निकलती है आपकी फ्रेंड्स, यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है आपकी फ्रेंड्स, जिसे यहाँ पर क्या कहते हैं सांगपो, और आपका कहां पर कहा जाता है, तिब्बत के अंदर कहा जाता है। सभी बच्चे याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। विश्व स्वास्थ्य दिवस आपका बेटा विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है, आपको इसके बारे में बताना है। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर क्या सी, सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। सभी बच्चे याद रखिएगा option number C, W H O World Health Organization यहाँ पर क्या बनाता है, सात अप्रैल को आपका बेटा विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाता है।
निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य शैली हरियाणा से संबंधित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हरियाणा में कौन सा नृत्य शैली यूज की जाती है? तो हरियाणा के अंदर होता है फाग। हरियाणा के अंदर क्या खेला जाता है? फाग, जिसके अंदर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर भाभी क्या बनाती है, वो क्या होता है उसको, कोरडा, और कोरडे से क्या पीटती है? देवरों को पीटती है, ठीक है ना। तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या खेला जाता है? फाग खेला जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रवादी नेता ने दिल्ली चलो का नारा दिया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रवादी नेता था जिसने दिल्ली चलो का नारा दिया था? तो आपका फ्रेंड्स 1943 में क्या 1943 के अंदर हमारे देश के नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आपका फ्रेंड्स क्या दिया था? दिल्ली चलो का नारा दिया। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके साथ ही आपका बेटा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें यहाँ पर आजादी दूंगा, मैं क्या, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये भी किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा? आराम हराम है। और यहाँ पर महात्मा गांधी ने क्या किया? करो या मरो। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उस देश की पहचान करें जिसे पाक जल डमरू ने भारत से अलग किया, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वह कौन सा देश है जो पाक जल संधि से भारत से अलग होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पाक जल संधि के कारण भारत से अलग कौन सा देश होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता, ठीक है ना। यदि आपको जीत चाहिए तो बहाने मारने छोड़ दीजिए, आप लोग यहाँ पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए, जो क्योंकि या तो आप बहाने बना लीजिए, विकल्प ढूंढ लीजिए, मेरी तो किस्मत खराब है, आज मेरे पेट में दर्द, आज मेरे सर में दर्द, आज मुझे ये है, आज वो है। लेकिन जिसको अपना लक्ष्य दिखता होगा ना उसे हार दिखाई देगा, ना उसे विकल्प दिखाई देगा, उसे सिर्फ और सिर्फ अपने माँ बाप के सपने और खुद का सपना दिखाई देगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर भगवान ने आपको जो दे रखा है ना बहुत दे रखा है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, श्रीलंका। भारत को श्रीलंका से अलग करता है, भारत को श्रीलंका से अलग करता है पाक जल संधि, सभी बच्चे याद रखेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके डन है, चले आगे। भारतीय सरकार अधिनियम 1935, ये क्वेश्चन आपका very very most important question है। इस क्वेश्चन में आपका फ्रेंड्स ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिएगा कि भारतीय सरकार अधिनियम 1935 बेटा किससे रिलेट करता है? तो भारतीय सरकार अधिनियम 1935 आपका अखिल भारतीय संघ से भी रिलेट करता है, केंद्र में द्वैध शासन से भी रिलेट करता है, और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर प्रांतीय स्वायत्तता से भी रिलेट करता है, ठीक है ना। ये आपका बेटा अखिल भारतीय संघ, केंद्र में द्वैध शासन, प्रांतीय स्वायत्तता, इन सभी से रिलेट करता है। तो ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब बेटा मैंने ये कह दिया कि एसएससी सीजीएल के पेपर में भी यही क्वेश्चन आएंगे, आपके एसएससी सीपीओ में भी आपकी मदद करेंगे, सीजीएल में भी आपकी एसएससी सीएचएसएल के अंदर भी मदद करेंगे, स्टेनोग्राफर में मदद करेंगे, एमटीएस में भी मदद करेंगे। तो जीडी कहाँ जाएगा? जीडी तो इनसे नीचे ही है, जीडी तो आपका दसवीं बेस पे है, जीडी कहाँ जाएगा? जीडी भी इसके लपेटे में आएगा। बस पढ़ते रहिए, ठीक है ना, पढ़ते रहिए, अपनी मेहनत है उसको करते रहिए, क्योंकि अब की बार हम लोगों को सिलेक्शन लेना है, ठीक है ना, अब की बार हमें सिलेक्शन लेना है। सिलेक्शन तो बेटा लेके रहना पड़ेगा। आपका राइट आंसर हो दीजिएगा कि निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में से किसका उपनाम महामना था? महामना के नाम से किसको जानते थे? तो महामना के नाम से मदन मोहन मालवीय को जानते थे। किसको जानते थे? मदन मोहन मालवीय, जिसको महामना के नाम से जानते हैं। यहाँ पर बेटा दादा भाई नौरोजी को किसके नाम से जानते हैं? ग्रेट ओल्ड मैन के नाम से, ठीक है ना। दादा भाई नौरोजी को किसके नाम से जानते हैं? ग्रेट ओल्ड मैन के नाम से जानते हैं। सभी बच्चे याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उस राज्य का नाम बताइए जिसे, जिसके साथ तेलंगाना की सीमा नहीं लगती। इनमें से ऐसा कौन सा राज्य जिसके साथ तेलंगाना की सीमा नहीं लगती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। वेरी गुड वेरी गुड, सभी बच्चे ध्यान से कीजिएगा। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे आप सभी बच्चे जीके की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। साढ़े नौ बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर रीजनिंग की क्लास। सुबह ग्यारह बजे रहेगी आपकी बेटा रीजनिंग की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा की सीमा किसके साथ नहीं लगती? तेलंगाना के साथ नहीं लगती है। बाकी आपकी कर्नाटक की भी लगती है, महाराष्ट्र की भी लगती है, छत्तीसगढ़ की भी लगती है, किसकी नहीं लगती है? यहाँ पर फ्रेंड्स उड़ीसा की नहीं लगती है। एक, एक ऐसे बेटा आपको पक्षी का नाम बताना है, ध्यान से सुनेगा। एकमात्र ऐसा पक्षी जो पीछे की ओर उड़ सकता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि सभी पक्षी तो आगे की तरफ उड़ता है, एक पक्षी ऐसा है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। तो आपको फ्रेंड्स बताना है कि ऐसा कौन सा पक्षी है जो पीछे की ओर भी उड़ता है। तो आपका फ्रेंड्स एक जो हमारे जीवों में यहाँ पर पक्षियों में सबसे छोटा पक्षी कौन सा होता है? हमिंग बर्ड। कौन सा होता है? हमिंग बर्ड। और वो क्या कर सकता है बेटा? यहाँ पर पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। हमिंग बर्ड क्या कर सकता है बेटा? पीछे की तरफ उड़ सकता है, जो आपका क्या है सबसे छोटा पक्षी है। सभी बच्चे इस बात को भी याद रखेगा। राजा राम मोहन राय को अठारह सौ उनतीस में खालिस्तान के द्वारा सती प्रथा को दंडनीय अपराध घोषित करने के में सहयोग के लिए जाना जाता है। आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यहाँ पर सभी बच्चे जानते हैं कि आपका बेटा सती प्रथा है, सती प्रथा का जो उन्मूलन हुआ था वो अठारह सौ उनतीस में हुआ था, और जिसके अंदर बेटा यहाँ पर क्या कर दिया था, सती प्रथा को एक तरह का अपराध घोषित कर दिया था। तो एक थे राजा राम मोहन राय और दूसरे इनके सहयोग में कौन थे? लॉर्ड बेंटिक थे। कौन थे? लॉर्ड बेंटिक थे, जिन्होंने क्या किया था, राजा राम मोहन राय का सहयोग किया, जिसके कारण अठारह सौ उनतीस में यहाँ पर फ्रेंड सती प्रथा का उन्मूलन हुआ, ठीक है। निम्न में से किस विटामिन में कोबाल्ट पाई जाती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा विटामिन है जिसके अंदर कोबाल्ट पाई जाती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो फ्रेंड्स हमारे सेशन में आज पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और जो बच्चा मैथ पढ़ना चाहता है तो आप बेटा याद रखिएगा, सुबह यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी नौ बजे रहेगी मैथ की क्लास। आपका बेटा राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी ट्वेल्व, जिसको हम कहते हैं साइनोकोबाल्मिन, जिसको हम किसके नाम से जानते हैं? साइनोकोबाल्मिन के नाम से जानते हैं। और आपका फ्रेंड्स यही एक ऐसा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से किस में विटामिन सी की मात्रा सर्वाधिक है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा है जो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो विटामिन सी वैसे तो सबसे ज्यादा किसमें पाई जाती है? आंवले के अंदर, है ना। विटामिन सी है वो सबसे ज्यादा वैसे तो किसमें पाई जाती है? आंवले के अंदर पाई जाती है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स यदि ऑप्शंस दे रखे हैं, इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखें तो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा आपकी फ्रेंड्स विटामिन सी किसमें पाई जाती है? संतरे में। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा किसमें पाई जाती है? संतरे में पाई जाती है। आपका बेटा कच्चे आम के अंदर भी क्या पाई जाती है? कच्चा आम यदि होगा तो उसमें भी आपकी विटामिन सी पाई जाती है। अमरूद के अंदर भी क्या पाई जाती है? विटामिन सी पाई जाती है, इस बात को भी याद रखना। और आपका फ्रेंड्स गाजर के अंदर क्या पाई जाती है? विटामिन ए, ठीक है ना। गाजर के अंदर क्या पाई जाती है? विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत या उत्तम स्रोत कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कौन सा हो गया? आंवला। इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कौन सा हो गया? आंवला। और यदि आपसे पूछा जाए विटामिन सी का सबसे बेकार स्रोत कौन सा है? बेकार का मतलब क्या है? यहाँ पर जिसके अंदर विटामिन सी नहीं पाई जाती, तो दूध के अंदर क्या नहीं पाई जाती है? विटामिन सी नहीं पाई जाती है। इस बात को भी याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा आंवला, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर आंवला करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे हमारे बच्चे में यदि आपको पढ़ना अच्छा लग रहा है तो याद रखिएगा डेली आपकी Gk की तीन क्लासेस होती है। फर्स्ट होती है आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर शाम को साढ़े सात बजे, दूसरी क्लास होती है आपकी बेटा दोपहर में दो बजे और तीसरी क्लास रहेगी आपकी सुबह साढ़े छह बजे टाइम पर क्लास में, ठीक है ना। फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी आदत इसको बनाइए कि टाइम पर क्लास में पहुंचे। आपका बेटा अनुदैर्ध्य तरंगों के रूप में ध्वनि यात्रा करती है, option number B right answer हो जाएगा। सोनार मुख्यतः किसके लिए उपयोग किया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सोनार का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो सभी बच्चे जानते हैं सोनार का प्रयोग किसके लिए करते हैं। आपका बेटा समुद्री यात्रियों के द्वारा किया जाता है, ठीक है ना। सोनार का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? समुद्री यात्रियों के द्वारा किया जाता है। Option number D right answer हो जाएगा।
सूर्य में नाभिकीय ईंधन है। यस बेटे, सूर्य जो सूरज है, सूरज के अंदर नाभिकीय ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, शाबाश, आंसर कीजिएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वो कहते हैं ना कि हम अपना भविष्य नहीं बदल सकते हैं, हमें अपना भविष्य नहीं बदल सकते हैं, लेकिन बेटा हम अपनी आदतों को धीरे धीरे बदलना स्टार्ट कर देना। हम यदि अपनी आदतों को धीरे धीरे बदलना स्टार्ट कर दें तो निश्चित मानिएगा कि एक दिन आपका भविष्य जरूर बदल जाएगा, ठीक है ना। भविष्य कब बदलेगा? जब आज आप अपनी आदतों को सुधारना स्टार्ट करेंगे। पढ़ने के लिए आए हैं तो पढ़ने पे ध्यान देंगे। आपका कॉन्फिडेंस जब तक बना रहे जब तक आपकी क्लास कंटिन्यूअसली चलती है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, हाइड्रोजन। यहाँ पर हाइड्रोजन है जो नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। शरीर में दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। शरीर में दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है आपकी फ्रेंड्स अग्नाशय। क्या है? शरीर में दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि आपकी अग्नाशय होती है। Option number D right answer हो जाएगा। नेत्र गोलक के किस सेट द्वारा संचालित होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हमारा जो नेत्र गोलक है बेटा किस सेट के द्वारा संचालित होता है? तो हमारे नेत्र गोलक के अंदर छह मांसपेशियां पाई जाती है। क्या पाई जाती है? हमारे नेत्र गोलक के अंदर छह मांसपेशियां पाई जाती है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, यहाँ पर बी है, छह मांसपेशियां करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व क्या है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो सभी एसिड है ना, सभी एसिडों के अंदर एक कॉमन चीज क्या है? तो सभी बच्चे जानते हैं कि सभी एसिड है उनके अंदर हाइड्रोजन पाई जाती है। आपके जितने भी एसिड्स हैं उन सभी के अंदर क्या पाई जाएगी? हाइड्रोजन पाई जाएगी। चाहे वो तुम्हारा HCl हो, चाहे तुम्हारा HNO हो, चाहे तुम्हारा फ्रेंड्स यहाँ पर H2SO4 हो, क्या हो, चाहे तुम्हारा H2SO4 हो, चाहे तुम्हारा CH3COOH हो, या फिर आपका बेटा यहाँ पर HCHO, सभी के अंदर आपका फ्रेंड्स क्या कॉमन है? यहाँ पर हाइड्रोजन कॉमन है। मतलब कि सभी तत्वों के यहाँ पर क्या, सभी अम्लों के अंदर क्या पाई जाएगी? हाइड्रोजन पाई जाएगी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है बेटा? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीकरण मतलब क्या होता है? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का आपको फ्रेंड्स बताना है कि यहाँ पर ऑक्सीडेशन किस रूप में परिभाषित की जाती है। तो ऑक्सीडेशन को परिभाषित करने के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनों की हानि। जब इलेक्ट्रॉनों की हानि होती है तो वो तो कहलाता है आपका ऑक्सीडेशन, और जब इलेक्ट्रॉनों का लाभ होता है तो उसको हम कहते हैं रिडक्शन, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनों का जब लाभ होगा तो वो कहलाएगा आपका रिडक्शन, और इलेक्ट्रॉनों की जब हानि होगा तो उसको हम कहेंगे ऑक्सीडेशन। सभी बच्चे याद रखिएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा अम्ल का स्वाद कैसा होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। अम्ल का जो स्वाद है कैसा होता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे याद रखिएगा कि अम्लों का स्वाद खट्टा होता है। कैसा होता है? अम्लों का स्वाद आपका खट्टा होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका फ्रेंड्स अम्लों का स्वाद कैसा होता है? खट्टा होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे याद रखिएगा।
प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी इकाई है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी इकाई है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो प्यारे साथी हमारे बचे हुए लाइक काउंट को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, प्रकाश का यहाँ पर वर्ष का उपयोग यानी कि लाइट ईयर का यूज किसके लिए किया जाता है? तो लाइट ईयर का यूज आपका बेटा यहाँ पर डिस्टेंस को नापने के लिए किया जाता है। किसका? खगोलीय पिंडों का। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। लार किसके पाचन, लार किसको बोलते हैं? स्लाइवा को। लार किसको बोला जाता है? आपका फ्रेंड स्लाइवा को। स्लाइवा किसके पाचन में सहयोग होती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। स्लाइवा का प्रयोग बेटा किसके लिए किया जाता है? तो सभी बच्चे जानते हैं कि स्लाइवा के द्वारा स्टार्च का पाचन किया जाता है। किसका पाचन होता है? स्टार्च का पाचन होता है, जो इसको किसमें कन्वर्ट करता है? आपका फ्रेंड्स ग्लूकोज, ठीक है ना। स्टार्च को पचाकर ये किसमें कन्वर्ट कर देता है? ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सभी बच्चे याद रखिएगा option number B right answer हो जाएगा। दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? ये क्वेश्चन तो अभी डिस्कस करके आए हम पीछे, है ना। इसी क्वेश्चन को क्या करके आए मैडम, पीछे डिस्कस करके आए। तो फटाफट से बताइएगा कि दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो दूध में नहीं पाया जाता आपका फ्रेंड्स यहाँ पर विटामिन सी, ठीक है ना। दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? विटामिन सी नहीं पाया जाता। सभी बच्चे याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। वर्षा की बूंद किसके कारण गोलाकार होती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो वर्षा की बूंदें हैं, जैसे पानी की कोई बूंद ऊपर से गिरती है, ऊपर से गिरेगी तब तो उसकी ऐसी साइज होती है और नीचे आते ही वो गोल बूंद में कन्वर्ट हो जाती है। तो वर्षा की जो बूंदें हैं बेटा वो गोलाकार किसके कारण से होती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं सरफेस टेंशन की वजह से। किसकी वजह से? सरफेस टेंशन की वजह से आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होती है? वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं। ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपका बेटा मनुष्य किस वंश से संबंधित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यानी कि मनुष्य का हम लोग जानते हैं वैज्ञानिक नाम क्या होता है? होमोसेपियंस। मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो क्या होता है? होमोसेपियंस। तो मनुष्य का वंश कौन सा होगा? आपका होमो ही तो वंश होगा। मनुष्य का जो वंश होगा वो कौन सा होगा? होमो वंश होगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। रक्तदाब नियंत्रण हेतु किस कौन सी ग्रंथि उत्तरदायी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हमारा जो ब्लड प्रेशर, अभी मैंने आपको कुछ समय पहले एक बात बताई थी कि कल को आपका बेटा यहाँ पर क्या हो जाता है, सिलेक्शन हो जाता है। तो सिलेक्शन होते ही एकदम से हमारा ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा। तो और साथ ही बेटा कोई हम लोग क्या ऐसी घटना सुन लेते हैं जिसके कारण हमें बहुत ज्यादा दुख होता है, तो उसके कारण जो ब्लड प्रेशर अप और डाउन होता है तो वो किसके कारण यहाँ पर बेटा उसको कंट्रोल करने का काम कौन करता है? अधिवृक्क ग्रंथि करती है। आपकी एड्रेनल ग्लैंड है, एड्रेनल ग्लैंड के द्वारा ही क्या किया जाता है, यहाँ पर रक्तदाब को नियंत्रण किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर हो जाएगा।
जब मनुष्य किसी वस्तु को देखता है तो उसकी उल्टी वास्तविक छवि कहां पर बनती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जैसे मैं मान लीजिए इस पेन को ही देखने लग रही हूँ, ठीक है, इस पेन को जब मैं देखने लग रही हूँ तो इसकी जो इमेज है ना मेरी आंखों के अंदर कैसी बनी हुई है बेटा? उल्टी बनी हुई है। मेरे आंखों के अंदर जो इमेज बनी है वो कैसी बनी हुई है? उल्टी बनी हुई है। जो ये हमारी आंखों के अंदर उल्टी इमेज बनती है, क्या बनती है? उल्टी जो इमेज बनी हुई है बेटा, ये कहां पर बनी हुई है? तो सभी बच्चे जानते हैं कि हमारे आंखों पर जो किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो कहां पर बनता है? दृष्टिपटल पर, या कह सकते हैं रेटिना पर, है ना। आपका रेटिना भी मिल जाता है, कई बार आपको दृष्टिपटल शब्द भी यूज कर दिया जाता है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। दृष्टिपटल को ही रेटिना कहा जाता है, जहां पर हमारी वस्तु का क्या बनता है, किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। इसके बाद में कॉर्निया भाग क्या होता है बेटा? कॉर्निया भाग हमेशा डोनेट किया जाता है। जब भी आंखों का डोनेट यहाँ पर डोनेशन होगा वो किस में होगा? आपका कॉर्निया भाग से होगा। सभी बच्चे याद रखेगा। हमारी जो पुतली का साइज है बढ़ता और घटता किसके कारण है? आयरस के कारण। जब आप देखते हैं ना, हम छाया से अंधेरे के अंदर जाते हैं, छाया से जब धूप के अंदर जाएंगे तो हमारी आंखें काफी देर खुलती नहीं है, ठीक है ना। जब जैसे हम छाया के अंदर उसके बाद में धूप में जाएंगे तो हमारी आंखें काफी देर खुलेंगे नहीं, क्योंकि हमने जब अंधेरे के अंदर है तो हमारी पुतली का साइज बड़ा हो गया, और जब हम एकदम से प्रकाश में जाते हैं तो वो वापस से उसी जगह पर आने के लिए हमारी आंखें नहीं खुलती हैं। और जब हम प्रकाश से जब, तेज प्रकाश से जब कम प्रकाश के अंदर आते हैं, छाया में आते हैं, तो हमें कुछ भी दिखाई नहीं देता, क्योंकि उस टाइम पर हमारी आंखों की पुतली का साइज क्या था? छोटा। और जब अब वो वापस से अंधेरे के हिसाब से खुलेंगे तो उसमें टाइम लगता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? रेटिना। 1928 में बेटा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन निम्न में से कहां किया गया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन कहां पर हुआ था? सभी बच्चे याद रखेगा ऑप्शन नंबर एक दिल्ली में, ठीक है ना। दिल्ली के अंदर क्या हुआ था? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन हुआ। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह कहां किया? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। महात्मा गांधी ने जो पहली बार भारत में सत्याग्रह किया था वो कहां पर किया था? चंपारण में किया था। कब बेटा? 1917 में। सभी बच्चे याद रखेगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ पर बेटा 19 क्या चंपारण करेक्ट आंसर हो जाएगा। रामकिशन मिशन की स्थापना किसने की थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। रामकिशन मिशन की स्थापना किसने की थी? तो सभी बच्चे जानते हैं कि रामकिशन मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। सभी बच्चे याद रखिएगा। बेलूर मठ की स्थापना भी किसने की थी? आपके फ्रेंड स्वामी विवेकानंद ने। दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी। सभी बच्चे याद रखिएगा। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा सोने का रासायनिक संकेत क्या है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सोने का रासायनिक संकेत क्या है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जो बच्चे आज सेशन में पहली बार आए आप सभी याद रखेंगे, प्रतिदिन शाम को साढ़े सात बजे, सुबह आपकी बेटा यहाँ पर साढ़े छह बजे, दोपहर में दो बजे रहेगी आपकी Gk की क्लास। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे और जो बच्चे अभी क्लास के साथ जुड़े हैं याद रखिएगा यदुवंशी सक्सेस पॉइंट पर प्रतिदिन सुबह नौ बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर मैथ की क्लास। सुबह नौ बजे क्या रहेगी आपकी फ्रेंड्स मैथ की क्लास रहेगी। मैथ्स जो बच्चा पढ़ना चाहता है SSC GD के लिए वो बच्चा यहाँ पर नौ बजे सुबह मैथ की क्लास के लिए तैयार रहेगा। और सोने का रासायनिक संकेत होता है एयू। क्या होता है? एयू सोने का, पीबी आपका शीशे का, और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर एजी किसका होता है? चांदी का। नेक्स्ट बेटा चरक किसके प्रसिद्ध दरबारी वैद्य थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। चरक किसके प्रसिद्ध दरबारी वैद्य थे? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। क्या बात भाई, यहाँ पर ना तो अभी तक ही काफी बच्चे ऐसे सुस्त बैठे हैं, सो गए क्या पढ़ते पढ़ते, ना तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब किया। क्या बात भाई, आज ही पढ़ना है, आज ही सिलेक्शन ले लोगे, उसके बाद में पढ़ाई नहीं करनी। तो यदि आप लोग कंटिन्यूअसली क्लासेस करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को बेहतर करना चाहते हैं, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। और चरक किसके दरबारी यहाँ पर वैद्य थे? तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कनिष्क के। किसके थे? कनिष्क के दरबारी वैद्य थे। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? कनिष्क। कनिष्क क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीन। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सभी बच्चे जानते हैं कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार आपका बेटा फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, सभी बच्चे याद रखिएगा। बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? तो एल्यूमिनियम का अयस्क होता है बॉक्साइट। लोहे का अयस्क होता है हेमेटाइट। लोहे का क्या होता है? हेमेटाइट। और आपका फ्रेंड्स यहाँ पर तांबे का होता है क्यूप्राइट। तांबे का क्या होता है? क्यूप्राइट होता है। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन एल्यूमिनियम। नेक्स्ट बेटा आपसे पूछा है लेपचा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। लेपचा किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो लेपचा प्रमुख जनजाति है आपके बेटा सिक्किम की। किसकी है? सिक्किम की। लेपचा और भोटिया ये दोनों जनजातियां कहां पर पाई जाती हैं? आपकी फ्रेंड्स लेपचा, भोटिया और लिंबू ये तीनों जनजातियां कहां पर पाई जाती हैं? आपकी फ्रेंड्स सिक्किम में। तो ऑप्शन नंबर आपका फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो सभी बच्चे जानते हैं कि डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन कानबर्ग ने। किसने किया था? कानबर्ग के द्वारा डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया गया। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर हो जाएगा।
गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो सभी बच्चे जानते हैं कि गदर पार्टी का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में स्थित है, जिसकी स्थापना 1913 में लाला हरदयाल जी के द्वारा की गई थी। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। लाला हरदयाल जी ने यहाँ पर 1913 में क्या की थी? सैन फ्रांसिस्को में आपकी फ्रेंड्स गदर पार्टी की स्थापना की थी। धनपत राय किस साहित्यकार का नाम है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। धनपत राय के नाम से किस साहित्यकार को जाना जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। पांच बजे सभी बच्चे हिंदी की क्लास के लिए तैयार रहेंगे। शाम को आपके बेटा साढ़े नौ बजे रहेगी रीजनिंग की क्लास, शाम को। सुबह रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर ग्यारह बजे और साढ़े सात बजे रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर जीके की क्लास शाम को यदुवंशी सक्सेस पॉइंट पर। धनपत राय आपका फ्रेंड्स मुंशी प्रेमचंद का यहाँ पर जो अन्य नाम था वो क्या था? धनपत राय था। ऑप्शन नंबर आपका तीन राइट आंसर हो जाएगा। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? अभी पढ़ के आए थे कि केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? कटक के अंदर स्थित है। आपका बेटा डीएनए एंड डायग्नोस्टिक के अंदर, क्या डीएनए एंड डायग्नोस्टिक के अंदर, निस्टिक के अंदर आपका फ्रेंड्स कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका फ्रेंड्स हैदराबाद में, है ना। आपका फ्रेंड्स इसके बाद में यहाँ पर आर I R D A, आपका बेटा क्या I R D A का जो मुख्यालय है आपका फ्रेंड्स यहाँ पर है, जिसके अंदर राष्ट्रीय ग्रामीण अनुसंधान संस्थान वो कहाँ पर है? वो भी आपका बेटा हैदराबाद के अंदर स्थित है। इसके बाद में आपका बेटा पश्चिम बंगाल, जहां पर क्या है कोलकाता बंदरगाह स्थित है। आपका फ्रेंड्स इस बात को भी याद रखिएगा। विक्टोरिया पैलेस भी कहां पर है? पश्चिम बंगाल के अंदर। ऑप्शन नंबर तीन कटक राइट आंसर हो जाएगा। विश्व की सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। विश्व की सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो चीनी भाषा है जो विश्व में सबसे ज्यादा बोली जाती है। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, चीनी। क्रिकेट बल्ले की चौड़ाई कितनी होती है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा कि क्रिकेट बल्ले की चौड़ाई कितनी होती है, आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। यस बेटे, वेरी गुड, शाबाश, आंसर कीजिएगा, बिल्कुल सही बात। कोई क्या कहते हैं, कुछ भाग्य को कोसते हैं, कुछ भगवान को कोसते हैं ना, कुछ भाग्य को कोसते हैं, कुछ भगवान को कोसते हैं, लेकिन बेटा सफल वही होता है जो यहाँ पर सफल होने के रास्ते खोजते हैं, ठीक है ना। वही इंसान सक्सेसफुल होगा जो अपने सफलता के रास्तों को ढूंढेगा, अपने आप को सफल बनाने के तरीके ढूंढेगा, वही इंसान सफल होगा। अब तुम देख लो, यहाँ पर कभी भाग्य किस्मत का रोना रोगे या अपने लाइफ के अंदर कुछ ऐसा करके दिखाओगे कि यहाँ पर लोग कहें वाह इंसान तो वही है, ठीक है ना, वाह इंसान वही है, आपको लोगों को आपका एग्जाम्पल माना जाए। यहाँ पर बेटा क्रिकेट बल्ले की जो चौड़ाई है वो कितनी है? चार पॉइंट पांच इंच। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सभी बच्चे याद रखिएगा।
भारत रत्न प्राप्त करने वाला एकमात्र पाकिस्तानी कौन था? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। भारत रत्न प्राप्त करने वाला एकमात्र पाकिस्तानी कौन था? तो खान अब्दुल गफार खान है, जो क्या थे बेटा यहाँ पर एकमात्र पाकिस्तानी थे जिन्हें क्या दिया गया था, यहाँ पर फ्रेंड्स भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। सभी बच्चे याद रखिएगा। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स मोहम्मद अली जिन्ना क्या था यहाँ पर फ्रेंड्स राष्ट्रपिता था, किसका? पाकिस्तान का। अगले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, उगते सूर्य का देश किसे कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। उगते सूर्य का देश किसे कहा जाता है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। जिन प्यारे साथियों ने लाइक काउंट को लाइक कर दिया उनका भाई बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। जो बच्चे आज सेशन में पहली बार आए याद रखिएगा सुबह साढ़े छह बजे रहेगी पहली क्लास आपकी बेटा Gk की यदुवंशी सक्सेस पॉइंट पे। सेकंड जो क्लास रहेगी नौ बजे आपकी फ्रेंड्स मैथ की क्लास, ठीक है ना। नौ बजे जो क्लास रहेगी वो रहेगी आपकी मैथ्स की। इसके बाद में ग्यारह बजे रहेगी आपकी रीजनिंग की। तो जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें। और उगते सूर्य का देश कहा जाता है आपका फ्रेंड्स जापान को। किसको कहते हैं? जापान को कहते हैं। जापान आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी बच्चे याद रखिएगा। विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा देश आपका फ्रेंड्स यहाँ पर वेटिकन सिटी है। ऑप्शन नंबर क्या? वेटिकन सिटी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट बेटे आपसे पूछा गया दंड संहिता की धारा तीन सौ दो का संबंध किससे है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। दंड संहिता धारा तीन सौ दो का संबंध किसके साथ है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। सभी बच्चे ध्यान से क्वेश्चन का आंसर करें। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ध्यान से क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। बड़ा ही जबरदस्त और बेहतरीन क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सभी बच्चे गौर से कीजिएगा कि धारा तीन सौ दो किससे रिलेट करती है। तो सभी बच्चे जानते हैं कि धारा तीन सौ दो रिलेट करती है आपकी बेटा हत्या से। किससे रिलेट करती है? हत्या से रिलेट करती है। तो हत्या आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। Florence Nightingale of India, Florence Nightingale of India के नाम से कौन चर्चित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से कौन चर्चित है? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से चर्चित है आपका फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन सरोजनी नायडू, ठीक है ना। भारत की कोकिला भी किसे कहा जाता है आपके फ्रेंड्स यहाँ पर सरोजनी नायडू को, है ना। भारत की कोकिला के नाम से भी किसको जानते हैं? सरोजनी नायडू को जानते हैं। तो आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, सभी बच्चे याद रखिएगा। हरित क्रांति का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। हरित क्रांति का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी सेवन से लेकर नाइनटीन सिक्सटी एट के बीच में हरित क्रांति का प्रारंभ भारत में हुआ था। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट आपसे पूछा बेटा महारा यहाँ पर क्या मराठा रानी अहिल्याबाई होलकर की राजधानी कहाँ थी? आपको फ्रेंड्स इसके बारे में बताना है। मराठों की जो रानी थी कौन सी? अहिल्याबाई होलकर। इसकी बेटा राजधानी कहां पर थी? इसकी राजधानी थी महेश्वर में। आपका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या? महेश्वर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अरे भाई तुम्हारे सर की बात तो वैसे सही है, मैंने तो अभी ध्यान दिया है कि जितने बच्चे क्लास में उतनों का ही अभी तक फीडबैक नहीं आया। क्या बात भाई, मतलब हमारी ही जिम्मेदारी है कि हम लोग आपको टाइम पर क्लासें दें, आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवाएं। क्या आपकी तरफ से कोई जिम्मेदारी नहीं? ठीक है ना। मैथ के लिए कहा, मैथ के लिए भी कंटेंट प्रोवाइड करवा दिया, एक एक्स्ट्रा क्लास और अपने ऊपर ले ली। मैं तुम्हारे लिए मतलब सब कुछ करूं और तुम लोगों का एक यहाँ पर डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की क्लास हो जाती है। लाइक के लिए पचासों बार तुम्हें याद करवा देते हैं, इतने इतने बच्चे क्लास के अंदर रहते फिर भी लाइक नहीं करते हो। इसमें बेटा वो बात है, हम लोगों के लिए तौहीन की बात है कि हमारी मेहनत को मतलब एक लाइक नहीं मिल सकता आपकी तरफ से। अरे नहीं पसंद है, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि तुम किसी को मोटिवेट कर सको, डिसलाइक कर दो, ठीक है ना। डिसलाइक कर दिया करो, लाइक मत किया करो, डिसलाइक कर दिया करो, इतना तो कर सकते हो ना। कम से कम हमें ये तो पता चल जाए कि हमारे स्टूडेंट कितने भले हैं। आपका फ्रेंड्स व्हाट्सएप नंबर रहेगा nine five one eight one five one four one four, मेरा व्हाट्सएप नंबर है। सभी बच्चे फटाफट से अपना नंबर व्हाट्सएप में ऐड करवा लेंगे ताकि फ्रेंड्स आपको व्हाट्सएप में ऐड कर दिया जाए। इसके साथ ही आपका फ्रेंड्स यहाँ पर Y S P live class search करके आप सभी बच्चे क्लास में आ जाया करें, ठीक है ना। Y S P live class search करके आप क्लास में आ जाया करें। और Y S P live class ही बेटा आपकी एप्लीकेशन का नाम है जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। आपके बेटा Gk की जो क्लास है प्रतिदिन होती है यहाँ पर शाम को साढ़े सात बजे, सुबह आपकी साढ़े छह बजे और दोपहर में रहेगी आपकी फ्रेंड्स यहाँ पर दो बजे, ठीक है। दोपहर में आपकी रहेगी दो बजे। कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करें, टाइम पर क्लास में पहुंचे ताकि आप क्लास का भरपूर फायदा उठा सकें। मैथ की क्लास रहेगी आपके बेटा प्रतिदिन सुबह नौ बजे, ठीक है ना। सुबह नौ बजे रहेगी आपकी मैथ की क्लास, कोई भी बच्चा क्लास को मिस ना करे। और आपकी फ्रेंड्स रीजनिंग की क्लास रहेगी एक आपकी साढ़े नौ बजे शाम को, और एक क्लास रहेगी आपके फ्रेंड्स यहाँ पर सुबह ग्यारह बजे, एक क्लास रहेगी सुबह ग्यारह बजे। सभी बच्चे ध्यान से सुन लेंगे। और आप भाई किसी भी क्लास में टाइम पर नहीं आते हो, ना तो साढ़े नौ बजे वाली रीजनिंग की क्लास में आते हो, ना तुम साढ़े सात बजे वाली में आते हो, ना तुम यहाँ पर बेटा क्या क्या ना ही आपकी हिंदी की क्लास में टाइम पर आते हो। टाइम पर आना स्टार्ट करो, जब तक टाइम पर नहीं आओगे तब तक बात नहीं बनेगी। हिंदी की क्लास डेली रहेगी आपकी बेटा शाम को पांच बजे, तो सभी बच्चे पांच बजे हिंदी की क्लास के लिए तैयार हैं, ठीक है ना। नौ बजे कितने बच्चे हैं जो कर दें, नौ बजे कितने बच्चे हैं जो मैथ की क्लास में भाई टाइम पर पहुंच।